चलेगा, शुरुआत करते हैं। आज हमारा एनवायरनमेंट का सेकंड लेक्चर है, सेकंड सेशन है। आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट और sustainable development goal के बारे में चर्चा करने वाले हैं। हाल ही में पीएससी एग्जामिनेशन ने इसको यहाँ पर ऐड किया है, तो आज हमारी चर्चा होने वाली है या पूरा का पूरा फोकस होगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट और उसके गोल पर। चलेगा, करते हैं शुरुआत। हम कल जो बात कर रहे थे मनुष्य और पर्यावरण के बीच में हम संबंध की यहाँ पर बात कर रहे थे, तो हमने कल ढेर सारी बातें यहाँ पर कि अब थोड़ा समझना इसको, ये क्या है, ये थोड़ा एथिक्स वाला पोर्शन है, ये नैतिकता वाला पोर्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो कल जो हम चर्चा कर रहे थे, हमने बोला कि मनुष्यों में और पर्यावरण के बीच में हम संबंध की यहाँ पे बात कर रहे थे। हमने ढेर सारे संबंध यहाँ पर देखे। हमने कब से देखा, हमने तब से देखा कि जबकि मनुष्य क्या था, ये अपने जो एंसेस्टर थे वहां से हमने देखा, आदि मानव काल से हमने होते होते हम इस मॉडर्न एरा तक यहां पर पहुंचे, हम इस आधुनिक समय तक यहां पर पहुंचे और हमने अलग अलग देखा कि भाई जैसे जैसे समय बदला, मनुष्य का या ह्यूमन का एनवायरनमेंट के साथ जो रिलेशनशिप जो है, ये संबंध जो है, ये भी समय दर समय दर क्या होता गया, ये चेंज यहां पर होता गया। समय गुजरा, फिर यहां पे कुछ लोग और आए। कुछ लोगों ने बोला कि भाई ये ठीक है जो आपने बता दिया है कि प्राचीन काल में ये, ये एक फैक्टर कारक की जैसे काम करता था, फिर ये रूपांतर करता चेंजर आ गया, फिर डिस्ट्रॉयर के रूप में काम कर रहा है। तो कुछ लोगों ने बोला, कुछ लोगों ने अपने यहाँ पे कुछ बातें सुझाई और उन्होंने देखा कि भाई यहाँ पे दो मुद्दे हैं, एक है ह्यूमन, एक है दूसरा एनवायरनमेंट, मनुष्य पर्यावरण, इनके बीच में यहाँ पर कुछ संबंधों की बात यहाँ पर की गई। तो लोगों ने अपने अपने दर्शन के जरिए उसको बताने का प्रयास किया। तो उस दर्शन में, उस फिलॉसफी में हमें दो तीन नाम देखने को मिलेंगे, दो तीन सिद्धांत मुख्य हैं, जिनमें से पहला सिद्धांत आपको देखने को मिलेगा, इसे बोलते हैं डिटर्मिनिज्म थ्योरी कहा जाता है, हिंदी वाले से बोलते हैं नियतिवादी या निश्चयवादी थ्योरी या कंसेप्ट। हमने बोला कि मनुष्य और पर्यावरण के बीच में जो संबंध है, तो मनुष्य और पर्यावरण के बीच संबंध किस तरीके का होना चाहिए, तो यहां पर हमें पहला संबंध दिखाई दे रहा है। एक थ्योरी यहां पे दी गई, एक कंसेप्ट यहां पर दिया गया। इस कंसेप्ट को नाम यहां पे क्या दिया, नियतिवादी या निश्चयवादी, या इंग्लिश में इसको बोलते हैं क्या, डिटर्मिनिज्म अप्रोच कहा जाता है, या कंसेप्ट आप बोल सकते हो या थ्योरी आप बोल सकते हो। सर ये थ्योरी, ये सिद्धांत क्या बताता है, बहुत गौर से शब्दों के ऊपर देखना। नियत, डिटरमाइन मतलब पहले से ही निश्चित, नियति, देखना मैं आपको कुछ बताने का प्रयास कर रहा हूं। आपने सुना होगा, मान लो किसी के साथ कुछ अच्छा हो जाता है या बुरा हो जाता, कुछ लोग बोलते उनकी तो नियति में ही ऐसा लिखा था। बात समझ रही है? नियति में ही उनका ऐसा होना लिखा था, नियति में ही ऐसा लिखा था। इसका मतलब यह है कि पहले से ही डिटरमाइन था कि ऐसा उनके साथ होने वाला है। बस इस शब्द को आप पकड़िएगा, आप इसकी विवेचना या आप इसको डिस्क्राइब बड़ी आसानी से कर सकते हैं। आपने बोला नियतिवादी सिद्धांत, तो यहां पर दो लोग कौन हो गए? लड़ाई जो हो रही है दो लोगों के बीच में हो रही है, एक है ह्यूमन और दूसरा एनवायरमेंट, या इसे आप बोल सकते हो नेचर। ये ये अपने दो किरदार हैं। तो हमने क्या बोला, ये नियतिवादी या निश्चयवादी या डिटर्मिनिज्म, हमने थ्योरी में क्या बोला, तो दो लोगों के बीच लड़ाई हो रही है। इस थ्योरी में हमने क्या काम किया, हमने प्राइम पे किसको रखा, हमने मुख्यतः मुख्य पर किसको रखा, हमने मुख्य पर रखा नेचर को। नियतिवादी सिद्धांत क्या कहलाता है या डिटर्मिनिज्म थ्योरी क्या कहलाती है? तो नियतिवादी सिद्धांत यह कहलाता है कि प्रकृति और मनुष्य की यदि अपन बात करें तो सर्वोच्चता किसको दी गई है, प्रकृति को सर्वोच्चता दी गई है, ऐसा बोला गया है इस सिद्धांत में। ग्रिफिथ टेलर वगैरह बहुत सारे लोग थे जिनने इसका समर्थन किया, वो अभी मैं आपको बताऊंगा। पहले हम सिद्धांत समझ लें, फिर उसके बाद तो बेसिक सी बातें हैं। डिटर्मिनिज्म थ्योरी या नियतिवादी सिद्धांत क्या कहलाता है? नियतिवादी सिद्धांत यह कहलाता है कि प्रकृति, नेचर और ह्यूमन में बड़ा कौन है? तो यहां पर सिद्धांत बोलता है कि भाई साहब बड़ा है यहां पर नेचर, यहां पर बड़ा है, प्रकृति यहां पर बड़ी है। लोगों ने बोला कैसे? तो लोगों ने बताया, जिन लोगों ने सिद्धांत दिया उन्होंने बोला कि देखो जो मनुष्य जो है उस वो नेचर के अंडर में ही रहता है, वो प्रकृति के अंडर में ही रहता है। दोनों में से प्राइम पर किसको रखा? तो प्राइमरी या प्राइम पर रखा है किसको? नेचर को रखा है। और मनुष्य को यह बताया गया कि जो मनुष्य जो है ना, ये प्रकृति के हाथ का एक खिलौना है, खिलौना है। हाँ, तो यहां पर दोनों में से लड़ाई जो हो रही है ह्यूमन और एनवायरमेंट के या नेचर के बीच में, तो ये सिद्धांत क्या बोलता है? ये सिद्धांत ये कहता है कि भाई मुख्य पर किसको रखा जाता है? मुख्य पर ये सिद्धांत बोलता है हम प्रकृति को रखेंगे। तो लोगों ने यहां पर लोगों ने यहां पर यह बोला कि जो नेचर जो है वो कैसा रहेगा? वो प्राइम पर रहेगा, वो सर्वोच्च पर रहेगा। लोगों ने बोला ऐसा क्यों? तो उन्होंने बोला कि भाई साहब देखो, जितनी भी जो गतिविधि कर रहे हो, इवन सांस तक जब ले रहे हो आप पैदा होते से ही, ये भी तो इसी की देन है, नेचर की ही तो देन है। पानी जो पी रहे हो आप थोड़ी बना रहे हो, वो तो नेचर ने ही आपको पानी दिया पीने के लिए, तब तो आप पानी पी रहे हैं। आप सर हाँ बात तो ठीक हो रही है, बात तो ठीक हो रही है। तो यहां पर यह बोला गया कि जो मनुष्य जो है इस प्रकृति के अंडर रहता, अंडर में रहता, मतलब उसके आ, अंडर गाइडेंस में आप बोल सकते हो कि उसी के अधीन रहता है। तो कुछ लोगों ने यहां तक यह बोल दिया कि मनुष्य जो है ना ये प्रकृति के हाथ का खिलौना है। लोगों ने बोला खिलौना क्यों है? क्योंकि उसने बोला कि प्रकृति जब चाहे मनुष्य को खत्म कर सकती है। लोगों ने बोला कैसे खत्म कर सकती है?
तो लोगों ने बोला कि आप, यहाँ पे कुछ विद्वानों ने बताया कि भाई जिसने सिद्धांत दिया था कि आप कुछ भी काम कर लो, आप कितना भी मजबूत बांध बना लो, पानी जब अच्छा गिर जाएगा, जब प्रकृति अपने पे आएगी, कितना भी कोई सी भी टेक्नोलॉजी आप लगा लो, आपका बांध फेल हो जाएगा। अब वहां सब ये तो हो जाता है। कितनी भी आप स्मार्ट सिटी बसा लो, जब नेचर अपने पे आएगा तो जल भराव तो हो ही जाना है। अब सर हाँ ये बात भी सही बात है। तो यहां पर इन्होंने ये बोला कि प्राइम पर कौन है, प्राइम पर है नेचर या प्रकृति है। और यही भी लोगों ने बोला कि प्रकृति जो है ना, जो मनुष्य जो है या ह्यूमन जो है, इसमें परिवर्तन ज्यादा समय तक नहीं कर सकता। जब प्रकृति अपने पे आएगी तो जितने भी उसने परिवर्तन किए हैं सब एक बार में ही खत्म हो जाने हैं। बड़े बड़े चाहे डैम बना ले, चाहे बिल्डिंग बना ले, चाहे पानी के भीतर ट्रेन चला ले, जब प्रकृति अपने पर आएगी तो सब कुछ खत्म यहां पर हो जाएगा। तो नियतिवादी सिद्धांत है, निश्चयवादी सिद्धांत है, डिटर्मिनिज्म थ्योरी क्या बोलती है, यह सिद्धांत ये बताता है कि हमने प्राइम पर रखा है किसे, हमने प्राइम पर नेचर को रखा है, प्रकृति को रखा है। और ये बोला है कि जो मनुष्य जो है इसके हाथ का एक खिलौना है, प्रकृति जब चाहे जैसा चाहे सब कुछ चेंजेस कर सकती है। मनुष्य इसके आगे ये भी बोला है कि बहुत छोटा सा है, हाँ ये कुछ समय चेंज करेगा, मगर जब नेचर अपने पर आएगा तो उसके पूरे परिवर्तन क्या हो जाते हैं, विफल यहां पर हो जाएंगे, खत्म यहां पर हो जाएंगे। ये थ्योरी ये बताती है, इसको बोला गया है डिटर्मिनिज्म थ्योरी कहा गया है या नियतिवादी सिद्धांत कहा गया है। तो ये मानता है कि भाई साहब पहले से ही सब निश्चित है, प्रकृति जैसा चाहेगी वैसा होगा, मनुष्य उसके हाथ का एक खिलौना मात्र ही है। ये सिद्धांत बताता है कौन, ये सिद्धांत बताता है नियतिवादी या निश्चयवादी सिद्धांत, ये इसके बारे में जानकारी आपको देता है। तो जितने भी हम अभी पांच छह सिद्धांत देखेंगे, दो लोगों के बीच में लड़ाई है, एक नेचर और एक ह्यूमन। तो यहां पर जो सर्वोच्च वरीयता दी गई है, प्राइम पर रखा गया है, वो किसे रखा गया है, यहां पर प्रकृति को प्राइम पर रखा गया है या नेचर को प्राइम पर रखा गया है। देख लीजिएगा, हम बात कर रहे हैं किसकी, हम बात कर रहे हैं डिटर्मिनिज्म अप्रोच की, हम यहां पे बात कर रहे हैं। तो देखो एक बार इसको आप पढ़ लोगे तो आप सही देखते से ही आप समझ जाएंगे इसे। तो ये क्या बताती है, हाँ ये देखो नाम ये याद रखना आपको, देखो हम्बोल्ट का नाम याद रखना, रेडजेल का नाम याद रखना, कार्ल रिटर, इन लोगों ने इस सिद्धांत को यहां पर दिया था, या इस सिद्धांत की उन्होंने क्या की थी, आ, इसको इसका पक्ष उन्होंने यहां पर लिया था। हाँ तो देखो प्रकृति को क्या बोला गया है, इसको बोला गया सर्वशक्तिमान और नियंत्रक कहा गया है। और मनुष्य को क्या बोल दिया भाई साहब, ये क्या है, प्रकृति के हाथ का केवल एक खिलौना है। इसी सिद्धांत को एक नाम और दिया है लोगों ने, क्या नाम दे दिया है, निश्चयवादी सिद्धांत या निश्चयवादी संकल्पना भी इसे कहा गया है। तो ये जो सिद्धांत है ये ये कहलाता है कौन सा, नियतिवादी सिद्धांत यहां पर कहा जाता है।
दूसरे सिद्धांत की अपन बात करते हैं। तो पहला सिद्धांत अपना नियतिवादी सिद्धांत। अब दूसरे सिद्धांत के ऊपर बात करते हैं। दूसरा सिद्धांत है संभववादी सिद्धांत। इसे कहा जाता है पॉसिबिलिज्म अप्रोच या पॉसिबिलिज्म थ्योरी या पॉसिबिलिज्म कंसेप्ट, इसे आप बोल सकते हैं। तो अगला सिद्धांत जो आया, ये आया संभववादी सिद्धांत। सर ये किसके ऊपर है? तो बस लड़ाई दोनों को, दो के बीच में है, एक प्रकृति और एक ह्यूमन। तो यहां पर हम बात करेंगे, यहां पर रखा गया है किसको? प्राइम पर रखा गया है ह्यूमन को। मुख्य किसको रखा गया है? पहले सिद्धांत में जो मेन पे रखा था उसको, उसको नेचर को रखा था, यहां पर प्राइम पे रखा गया किसको? ह्यूमन को रखा गया। देखो शब्द देखोगे आप लिख पाओगे, आप समझ पाओगे। आपने बोला पॉसिबिलिज्म मतलब पॉसिबल है, संभव है। तो यहां पर यह सिद्धांत यह बताता है कि मनुष्य और नेचर मतलब ह्यूमन और नेचर के बीच में यदि हम बात करते हैं तो कौन ज्यादा स्टेबल है, मतलब कौन ज्यादा प्रभावशाली है। तो इस सिद्धांत को मानने वाले लोगों ने बोला कि भाई साहब प्राइम पर मनुष्य को रखा जाएगा। लोगों ने बोला कैसे रख रहे हो प्राइम पर मनुष्य पर? तो इसको मानने वाले लोगों ने यह बताया कि भाई साहब देखो, आपने बोला नदी बह रही है, अब हाँ मैंने कहा नदी बह रही है, मैंने बोला यदि ह्यूमन चाहे तो यह पानी को रोक देगा वो, मैंने कहा हाँ पानी को रोक देगा वो, बांध बना देगा बड़ा सा, पानी रुक जाएगा। तो उसने नेचर के साथ छेड़छाड़ की, हाँ सर छेड़छाड़ की, नेचर ने कुछ किया इसका? मैंने कहा कुछ तो नहीं किया, मैंने कहा पानी बना दिया उसने, बांध बना दिया है, मैंने कहा बिजली भी बन रही है, नेचर ने कुछ नहीं किया। आपने बोला कि सर ये पहाड़ है, यहां से रोड बनना है, ह्यूमन ने उसके अंदर से सुरंग बना दी, पहाड़ को काट कर क्या बना दी उन्होंने, यहां पर, यहां पे सुरंग का निर्माण कर दिया। लोगों ने बोला कि भाई साहब देखो कि प्रकृति ने रास्ता रोका, नेचर ने पहाड़ बना के रास्ता रोका, मगर मनुष्य ने क्या काम किया, उसको काट दिया या उसके अंदर सुरंग बना दी। मैंने कहा यार ये भी अच्छा काम कर दिया उन्होंने। किसी ने बोला कि भाई साहब यहां पर देखो ये समुद्र है, यहां से तो यातायात संभव ही नहीं है। ह्यूमन ने बोला हम पानी के नीचे से ट्रेन चला देंगे हम।
तो लोगों ने बोला भाई ये प्रकृति में चेंज तो कर रहा है यार धीरे धीरे करके, यहाँ पे वरीयता किसको देनी चाहिए? तो लोगों ने हाँ यार ये लगातार चेंज कर रहा प्रकृति में, मतलब प्रकृति के जो प्रकृति के जो काम जो है इनको लगातार परिवर्तन करने का काम कौन कर रहा है? इन्हें भाई मनुष्य तो काम कर रहा है परिवर्तन करने का। उसने पहाड़ को काट कर रोड बना दी, वो पानी के भीतर से वो लेकर जा रहा, ट्रेन लेकर जा रहा है। तो लोगों ने बोला हाँ यार यहां पर तो ये पॉसिबलिज्म थ्योरी यहां पर क्या बोलती है, लड़ाई फिर दोनों के बीच में ही है, प्रकृति के बीच में और नेचर के बीच में। तो ये सिद्धांत क्या बताता है? ये सिद्धांत ये बताता है कि प्रकृति और नेचर में, मनुष्य और नेचर में से वरीयता किसको दे रहा है? ये मनुष्यों को वरीयता दे रहा है। और इसको सिद्धांत को मानने वाले लोगों ने समझाया भी, उन्होंने बोला कि देखो कि मनुष्य जो है ना ये प्रकृति में हर तरीके से चेंज कर सकता है, आप बताओ क्या चेंज करना है। उन्होंने बोला हाँ यार क्या चेंज करना है, बिल्कुल हर तरीके से कर सकता है। आप लोग ये खेत दिखाई दे रहे हैं, उन्होंने बोला देखो यहाँ पे मल्टी बना देंगे बहुत बड़ी। उनका हाँ यार तो मल्टी बना दी उन्होंने। उन्होंने बोला भाई साहब देखो यहाँ पे कच्ची रोड दिखाई दे रही है, हम यहाँ से फ्लाईओवर बना देंगे। उन्होंने कहा हाँ यार मतलब मनुष्य सब कुछ कर सकता है मनुष्य। तो यहां पर प्रकृति और मनुष्य में जो वरीयता दी गई है, जो प्राइम पर रखा गया, प्राइम पोजीशन पर रखा गया है, वो किसको रखा गया है? वो ह्यूमन को रखा गया है। उन्होंने बोला कि ये संभववादी सिद्धांत का मतलब ही है पॉसिबिलिज्म अप्रोच, पॉसिबल है, सब कुछ यहां पर संभव है। तो ये सिद्धांत ये बताता है कि मनुष्य और प्रकृति में से सर्वोच्च वरीयता किसको दी जा रही है? जो वरीयता दी जा रही है ये मनुष्यों को इस सिद्धांत में दी जा रही है। लोगों ने बोला कैसे दी जा रही है? लोगों ने फिर ढेर सारे उसके एग्जाम्पल देकर बताया कि भाई साहब देखो मनुष्य जब अपनी पर आए तो प्रकृति में सब तरीके से परिवर्तन कर सकता है। जहां भूकंप भी आते हैं तो ये अपनी तकनीकी से ऐसे मकान बना देता है कि भूकंप पर भी उसका कोई असर नहीं होता है। तो इसका मतलब यहां पर यह बोला है कि मनुष्य जो है ये प्रकृति के ऊपर विजय प्राप्त कर चुका है। प्राइम होते होते वो इतना प्राइम हो गया है कि मनुष्य जो है प्रकृति के ऊपर विजय प्राप्त कर चुका है। ये प्राकृतिक आपदाओं को रोक भी देता है। जहां पर बहुत भारी वर्षा हो रही है, ऊपर मिसाइल चलाकर वहां बादलों को अलग करके पानी को रोक भी देता है, ये भारी वर्षा को रोक देता है। कहने का यहां पर मतलब यह है कि ये सिद्धांत ये बताता है कि मनुष्य हर चीज संभव कर सकता है, प्रकृति वो उसके अंडर में है, वो उसके अधीन काम यहां पर करती है। तो यह सिद्धांत ये बोलता है। मगर इसमें एक लाइन और यहां पर जोड़ी, यहां पर लोगों ने एक लाइन और जोड़ी कि बोला ठीक है कि मनुष्य प्रकृति में हर तरीके से चेंज कर सकता है, कुछ आवश्यकता है क्या उसको चेंज करने के लिए? लोगों ने बोला भाई साहब आवश्यकता तो है कुछ ना कुछ की। उन्होंने बोला क्या चाहिए? उन्होंने बोला सबसे पहले चाहिए भाई अर्थ चाहिए, पैसा चाहिए, पैसा चाहिए सबसे पहला। उन्होंने बोला और कुछ भी चाहिए क्या?
उन्होंने बोला हाँ भाई और कुछ भी चाहिए। मतलब क्या चाहिए? उन्होंने बोला बिल पार भी चाहिए, दृढ़ इच्छा शक्ति भी चाहिए। तो ये सिद्धांत ये बताता है यदि मनुष्य के पास क्या है, मनुष्य के पास यहां पर क्या है, यदि दृढ़ इच्छा शक्ति है और पैसा है तो प्रकृति में हर तरीके से चेंज कर सकता है। दो चीजें होना जरूरी है। अब आपके पास क्या है, तकनीकी है, तकनीक, पैसा मतलब तकनीकी, सीधी बात तकनीकी है, पैसा है तो तकनीकी है तो खुद की रहेगी, दूसरे से आप टेक्नोलॉजी उधार ले लोगे। तो यहां पर यह बोला गया कि भाई तकनीकी होना चाहिए या पैसा होना चाहिए और काम करने की इच्छा शक्ति यहां पर होनी चाहिए। तो मनुष्य प्रकृति में सब कुछ यहां पर काम कर सकता है, सबको चेंज कर सकता है, दो चीजें होनी चाहिए। अब आपको पहाड़ काट के रोड बनानी है, आपकी इच्छा शक्ति तो बहुत है, मगर सरकार के पास पैसा ही नहीं है, पैसा खर्च होगा इसमें। आपको पानी के भीतर से ट्रेन चलानी है, पैसा ही नहीं है आपके पास, पैसा खर्च होगा भाई साहब इसमें, तो ऐसे तो काम यहां पे बनने वाला नहीं है। तो कहने का मतलब यहां पर यह है, कहने का मतलब संभववादी सिद्धांत क्या बताता है, संभववादी सिद्धांत ये बताता है कि ह्यूमन और नेचर में प्राइम पर रखा गया किसको, ह्यूमन को रखा गया है, मनुष्यों को रखा गया, और मनुष्यों से ये बोला गया है कि ये नेचर में कहीं से भी चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के लिए केवल दो चीजों का होना आवश्यक है। इसके पास होना चाहिए क्या, एक तो टेक्नोलॉजी होना चाहिए, इसको हमने आ, बात कर दी किसके साथ, इसको हमने वेल्थ के साथ कंपेयर कर दिया, पैसे के साथ कंपेयर कर दिया, और होना चाहिए बिल पार होना चाहिए, इच्छा शक्ति इसके पास होना चाहिए। तो प्रकृति में हर तरीके से क्या कर देता है, परिवर्तन कर देता है। ये सिद्धांत आपको ये बताता है। आएंगे आयसा, आयसा सिद्दीकी बोले इसमें मेंस के क्वेश्चन आएंगे, क्यों नहीं आएंगे, तभी तो मैं इतना हर उसको इतना समय दे रहा हूं, उसमें लिखना पड़ता है, वो क्वेश्चन करता है, अप्रोच पूछता है, क्वेश्चन कैसा आता है, ये ऐसा क्वेश्चन आता है। मनुष्य और पर्यावरण संबंधी अवधारणाओं को समझाइए, ये मनुष्य और पर्यावरण संबंधी अवधारणाएं क्या हैं, इनकी विवेचना करिए, तब तो मैं इतना समय उसको दे रहा हूं, नहीं तो मैं लिखी तो चार लाइन लिख के आगे बढ़ जाता हूं। तो ये कहलाता है क्या, पॉसिबिलिज्म थ्योरी। इसको बहुत सारे लोगों ने क्या किया, इसको स्वीकारा, स्वीकारा मतलब समर्थन किया। इसमें एक नाम आता है बिडाल डीला ब्लास का नाम आता है, ब्रून्स का नाम आता है, बोमेन, कार्ल सावर, एल फ्रेबे, डिमांजिया, ये सबके सब क्या है, वैज्ञानिक लोग हैं, जियोग्राफी से जुड़े हुए लोग हैं। ये सबके सब भूगर्भ, कुछ भूगर्भ शास्त्री हैं, कुछ जियोलॉजिस्ट हैं इसमें। तो इन्होंने इस सिद्धांत को माना। तो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने सिद्धांत को यहां पर माना। तो यहां पे बोला क्या कि मनुष्य कैसा है भाई, भूगोल लिखा है, समभाव सिद्धांत को यहाँ पे माना और क्या बताया कि मनुष्य क्या हो चुका, प्रकृति पर भाई साहब विजय प्राप्त कर चुका है और हर तरीके से परिवर्तन यहां पर इसमें कर सकता है। केवल परिवर्तन करने के लिए उसके पास होना क्या चाहिए, पूंजी, जो अपन बात कर रहे पैसा हो और तकनीकी हो और दृढ़ इच्छा शक्ति हो। तो अपने तकनीकी में बोल दिया पैसा होना चाहिए, पैसा होगा तो तकनीकी या तो हम खुद की खरीद लेंगे या तो हम बाहर से बुला के तकनीकी खरीद लेंगे। और ये संभववाद शब्द है ना, पॉसिबिलिज्म टर्म एल फ्रेवे ने यहां पर दिया था।
पैसा बहुत जरूरी, क्योंकि जैसे आप देखो, आप बात करते हैं इसे, ये देखो ये संभववादी सिद्धांत के ऊपर काम, हालांकि ना वो सिद्धांत सही है पहला वाला, ना ये सिद्धांत सही है, फिर एक बीच का रास्ता भी निकाला गया है। तो ये सबने बोला कि पैसा होना चाहिए, आप हर तरीके से चेंज कर सकते हो। बहुत अच्छा मैं एग्जाम्पल आपको देना चाहूंगा, यदि आपने थोड़ा डिस्कवरी वगैरह आप देखते हो तो उसमें आप देखना पाम आइलैंड आप देखना, तो दुबई में समुद्र के बीच में रेत को इकट्ठा करके एक द्वीप बना दिया है, आर्टिफिशियल द्वीप बना दिया है, रेत को वहां से लाकर यहां पे इकट्ठा करके। क्योंकि दुबई में उनने बोला कि भाई क्या करें, पैसा बहुत है, तो जमीन कम थी, तो उन्होंने बोला चलो समुद्र के बीच में कॉलोनी बसी है भाई साहब। यदि आपने नहीं देखा हो तो यूट्यूब पे जाके आप देखना, लिख देना पाम आइलैंड दुबई। बड़े बड़े लोगों ने यहाँ पे वहां पे मकान लिए, काफी महंगे मकान वहां पर हैं। समुद्र के बीच में उसको शानदार जो पाम ताड़ का पेड़ जो होता ना, कुछ इस तरीके से उसको ऐसा डिजाइन किया गया है, ये कॉलोनी बनी है और उसको ज्वार भाटा के समय ये पानी साफ भी हो जाए, बहुत शानदार तरीके से डिजाइन करके यहाँ पर बनाया है। तो जाहिर सी बात यहाँ पर यह है कि ये बना कैसे पाए, ये तो हो गया पानी में घर बना रहे हैं, पानी में पहले रेत को इकट्ठा किया और रेत के ऊपर घर बना रहे हैं। काफी बड़ा है, छोटा मोटा नहीं है, काफी बड़ा है पाम आइलैंड। तो सीधी सी बात है, पैसा बहुत खर्च हुआ, हाँ पैसा चाहिए आपको और आपकी रुचि इच्छा शक्ति होनी चाहिए, तब आप जाके इसको बना पाएंगे। हाँ जी ठीक है। तो ये था दूसरा वाला, दूसरा वाला सिद्धांत था क्या, इसे हम बोलते हैं क्या, संभववादी अवधारणा, जैसे कहते हैं हम क्या, संभववादी सिद्धांत कहते हैं। तो अभी हमने दो सिद्धांत यहां पर देखे, पहला हमने देखा कौन सा, दूसरा हमने देखा संभववादी। इस सिद्धांत में हमने सर्वोच्च वरीयता किसको दी है, इसमें हमने यहां पर दी है नेचर को, प्रकृति को वरीयता दी है, और इसमें हमने वरीयता किसको दी है, इसमें हमने ह्यूमन को वरीयता दी है। अब बढ़ते हैं आगे। अब इन लोगों ने देखा भाई साहब ये तो क्या होने लगा, ये एक प्रकार से तो लड़ाई होने लगी यहां पर प्रकृति और नेचर के बीच में, मतलब प्रकृति और मनुष्यों के बीच में यहां तो लड़ाई होने लगी। कोई बोला प्रकृति सर्वोच्च है, कोई बोला नेचर सर्वोच्च है। तो यहां पर तो क्या होने लगा, ये दो गुट बटने लगे। कुछ लोग बोलने लगे नहीं नहीं भाई साहब प्रकृति सर्वोच्च है, जैसा भी कुछ लोग बोले नहीं नहीं जैसा पहला सिद्धांत अच्छा है। कई लोग हो सकते हैं प्रभावित हो, दूसरे सिद्धांत से भी प्रभावित हो सकते हैं कि भाई साहब पानी में भी हम मकान बना सकते हैं, पूंजी हो और तकनीकी हो, पैसा हो और आपके पास इच्छा शक्ति हो। कई दूसरे मत वाले भी हो सकते हैं। फिर लोगों ने देखा, कुछ लोगों ने अरे भाई ये तो क्या हो गया, ये तो एक तरफा हो गया। यदि आप इसकी इसकी बात कर रहे हैं तो यहां पे आपने नेचर को ही नमस्कार कर लिया है, मतलब आप तो ये बोल रहे हैं कि अब हम नेचर में कुछ परिवर्तन ही नहीं कर पाएंगे, नेचर सब कुछ खत्म यहां पे कर देगा। और यहां पर ये बोल रहे हैं कि भाई साहब ह्यूमन नेचर को खत्म कर देगा। तो अब लोगों ने यहां पर देखा भाई साहब ये तो लड़ाई सी ही यहां पर हो चुकी है। अब लड़ाई कैसी हो रही है, कुछ लोग बोल रहे हैं ये अच्छा है, कुछ लोग बोल रहे हैं ये अच्छा है, कुछ ये मानने वाले हैं, कुछ ये मानने वाले हैं। अब क्या किया जाए, तो फिर कुछ लोग और यहां पर आते हैं, उन्होंने बोला भाई एक काम करते हैं, हम बीच का रास्ता निकाल लेते हैं। हम क्या काम कर लेते हैं, हम बीच का रास्ता निकालते हैं। तो उन्होंने बोला बीच का रास्ता क्या होगा, तो नए सिद्धांत की उत्पत्ति होती नवनियतिवादी सिद्धांत। नियतिवादी सिद्धांत इसको बोलते हैं, नवनियतिवादी अवधारणा या नियो डिटर्मिनिज्म कहा जाता है। तो जो नवनियतिवादी सिद्धांत यहां पर क्या कहलाता है, अब इस सिद्धांत ने क्या काम किया, दोनों की लड़ाई को क्या किया, दोनों की लड़ाई को बोला कि नहीं भाई, ये सिद्धांत बोलता है क्या, ये सिद्धांत बोलता है कि तुम्हारी भी जय जय और हमारी भी जय जय, ना तुम हारे और ना हम हारे। ये है सिद्धांत की लाइन। तो सिद्धांत क्या बोलता है, सिद्धांत बोलता है कि तुम्हारी भी जय जय और हमारी भी जय जय, ना तुम हारे और ना हम हारे। सर ये सिद्धांत क्या बोलता है, ये सिद्धांत ये बात करता है, ये बोलता कि भाई साहब देखो, दोनों एक दूसरे के कोई लड़ाई इसमें है ही नहीं, वो दोनों एक दूसरे के बोलना चाहिए सप्लीमेंट है, एक दूसरे के क्या है, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं यहां पर। तो बोला ना ह्यूमन बड़ा है ना प्रकृति बड़ी है, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, सप्लीमेंट की तरह काम करते हैं। क्योंकि मनुष्य कहां रहता है, उन्होंने बोला मनुष्य नेचर में रहता है, नेचर से कुछ लेता है और नेचर को कुछ देता भी है ये। क्योंकि भाई साहब पेड़ पौधे हैं उनको CO2 भी चाहिए, तो यहां पर यह बोला गया कि भाई साहब नहीं, CO2 भी यहां से आ रही है। प्रकृति में मनुष्य रह रहा है मगर प्रकृति के उत्थान के लिए काम भी यहां पर करता है। तो ये सिद्धांत क्या बोलता है कि ना ही प्रकृति बड़ी है और ना ही क्या है, ना ही मनुष्य यहां पर बड़ा है। तो ना ही प्रकृति बड़ी है और ना ही कौन बड़ा है, मनुष्य बड़ा है। इस सिद्धांत को बोला गया नवनियतिवादी सिद्धांत। लोगों ने झगड़ा शांत कराया, उन्होंने बोला नहीं देखो भाई साहब, प्रकृति और मनुष्य, हमने बोला कि भाई हम पर्यावरण में ही रहते हैं तो पर्यावरण का ही हम एक हिस्सा हैं, हम उसे अलग होकर नहीं रह सकते हैं। कि आप सोचिए हम प्रकृति से हम अलग होकर रह जाएंगे तो हम क्या खाएंगे, क्योंकि फोटोसिंथेसिस के माध्यम से भोजन तो यहीं से मिलना है। तो यहां पर सिद्धांत बोलता है क्या, ये बोलता भाई साहब ना ही प्रकृति बड़ी है और ना ही मनुष्य बड़ा है, दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट की तरह काम, दोनों एक दूसरे के सप्लीमेंट की तरह काम यहां पे करते हैं। एक दूसरे की क्या है, ये पूरक है, ये एक दूसरे के साथ ही यहां पर रहते हैं। तो चलो यहां पर हुई बात। अच्छा, ये सिद्धांत एक बात और लेकर आता है, एक थ्योरी को लेकर आता है। थ्योरी क्या है, बात करते हैं नवनियतिवादी सिद्धांत के अंदर एक थ्योरी भी हमें यहां पर देखने को मिलेगी, एक थ्योरी भी हमें यहां पर देखने को मिलेगी। थ्योरी कौन सी थ्योरी देखने को मिलेगी, इस थ्योरी को बोला जाता है स्टॉप एंड गो थ्योरी। ये यही सिद्धांत यहां पे एक्सप्लेन करता है। इसके अंदर हमें एक सिद्धांत और देखने को मिलता है नवनियतिवादी नियो डिटर्मिनिज्म में हमें एक सिद्धांत देखने को मिलता है स्टॉप एंड गो, मतलब रुको और जाओ। सर ये सिद्धांत क्या बोल रहा है, ये सिद्धांत ये बात कर रहा है, पहले इस सिद्धांत की अपन बात कर लें, इसके ऊपर फिर इसके ऊपर बात करते हैं। तो नवनियतिवादी सिद्धांत यहां पर यह बोलता है कि ना ही वरीयता ह्यूमंस को दी है, मनुष्यों को दी है, ना ही प्राइम पर रखा गया है प्रकृति को या नेचर को रखा गया है, दोनों एक दूसरे के समकक्ष ही रखे गए हैं, बराबर ही इक्वल यहां पर रखे गए हैं। क्योंकि उन्होंने बताया इस सिद्धांत को देने वालों ने, क्योंकि हम एनवायरमेंट में बायोटिक कंपोनेंट में ही ह्यूमन यहां पे आता है, तो ये इससे अलग बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। तो वरीयता किसी को यहां पर एक को नहीं दी गई है। दूसरा यहां पर यह बोला गया कि दोनों का मिश्रण है, ऊपर के जो दो सिद्धांत आपको दिए थे उन्हीं का ही मिश्रण है। तो यहां पर यह बोला कि जो मनुष्य जो है ना, ये प्रकृति में कुछ हद तक चेंज कर सकता है, मतलब एक समय तक चेंज कर सकता, मगर ज्यादा चेंज नहीं कर पाएगा। तो ये सिद्धांत ये बोलता है कि यदि मनुष्य को या ह्यूमन को नेचर में चेंज करना है तो उसमें एक बड़ी अच्छी लाइन है, तो उसमें बोलता है कि जो प्रकृति जो है उसकी सहनीय सीमा तक चेंज हो जाएगा। सहनीय सीमा का मतलब क्या है? जब तक वो सहन कर सकती है तब तक चेंज कर सकता है। यदि उस लिमिट के यदि पार जाएगा तो फिर दिक्कत है, उस लिमिट के यदि पार जाएगा तो दिक्कत है। तो यहां पर नेचर ने भी कुछ अपने आप को क्या किया, कॉम्प्रोमाइज किया। कैसे कॉम्प्रोमाइज किया उसने? नेचर ने यह बोला कि ठीक है, ह्यूमन चेंज करना चाहता प्रकृति में, हाँ कुछ सीमा तक तो चेंज कर सकता, मगर बहुत बड़ा चेंज यहां पर नहीं कर पाएगा। यदि बहुत बड़ा चेंज करेगा तो प्रकृति फिर उसका जवाब देगी। तो यहां पर एक बोला एक सहनीय क्षमता तक या सहनीय सीमा तक मनुष्य क्या कर सकता है, प्रकृति में चेंज कर सकता है, इसके ऊपर वो चेंज नहीं कर सकता है। तो ये सिद्धांत क्या बताता है? सिद्धांत ये बताता है स्टॉप एंड गो थ्योरी को बताता है। सर ये क्या सिद्धांत है कि रुको और जाओ सिद्धांत? ये कौन सा सिद्धांत है कि रुकना है और फिर जाना है? तो नेचर यहां पर ये बोल रहा है, नेचर बोल रहा कि सही ह्यूमन से बोल रहा है कि उन्होंने ये नेचर ने ये बोला कि ह्यूमन की जितनी भी जो आवश्यकता है, जितनी भी जो डिजायर जो है, जितनी भी जितनी उसको चीजें नेचर से चाहिए, तो प्रकृति ने बोला, क्या सिद्धांत उसने दिया प्रकृति का, स्टॉप एंड गो, पहले रुको और फिर जाओ। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल, आपको लकड़ी चाहिए, लकड़ी कहां से मिलेगी? आपने उस पर्यावरण से हमें लकड़ी मिलेगी या नेचर से क्या मिलेगी? हमें लकड़ी मिलेगी। तो लकड़ी आप काट के ले आए, तो जब काट के आप जहां से लाए हैं तो अब सिद्धांत क्या बोल रहा है, स्टॉप, अब पहले रुको भाई जरा, वहां पर रिकवर होने दो। जहां से आप जंगल से लकड़ियां काट कर लेकर आए थे वहां पर नए पौधे या नई वनस्पति या नया वेजिटेशन आने दो, उसके बाद फिर क्या करो, स्टॉप, रुको और फिर जाओ, फिर तुम ले आओ लकड़ी काट के। तो ये सिद्धांत ये बोल रहा है कि जो मनुष्य की जो मांग जो है नेचर पूरा कर देगा, सौ परसेंट पूरा करेगा, मगर इसके ग्रीड को पूरा नहीं करेगा, इसके लालच को पूरा नहीं करेगा। आपको घर बनाने के लिए लकड़ी आपको चाहिए थी, ये आपको आग जलाने की लकड़ी चाहिए थी, ये आपकी मांग है, ये मांग को तो नेचर पूरा कर देगा मगर आपकी ग्रीड को पूरा नहीं करेगा, आपकी लालच को पूरा नहीं करेगा। आपने बोला कि भाई साहब घर में हमें कोई लग्जरी चीजें चाहिए, ये लकड़ी की बनी होगी, ये इसका बना होगा, ये इसका बना होगा, तो मांग तो नेचर पूरी कर देगा, यदि ग्रीड है आपको किसी भी चीज का, लालच है आपको, वो नेचर पूरा नहीं कर पाएगा। मांग को पूरा भी करेगा तो ये सिद्धांत अपनाना पड़ेगा। तो सिद्धांत इसी से निकल के आता, बोलता है स्टॉप एंड गो, रुको और जाओ। रुको और जाओ का मतलब है कि नेचर को रिकवर होने का समय आप दो। ऐसा नहीं कि आप एक पक्षी दोहन करते ही जा रहे हो, उसका एक्सप्लॉयटेशन ही करते जा रहे हो। आपने बोला लकड़ी चाहिए तो एक तरफ से जंगलों को आपने काटना ही शुरू कर दिया और आपने बोला नहीं नहीं हम लकड़ी का स्टॉक बना के रखेंगे, हमें लकड़ी बहुत ज्यादा चाहिए, और लकड़ी को आप काटते ही जा रहे हैं। ऐसा नहीं। तो यहां पर यह बोलता है कि भाई आपको लकड़ी चाहिए, ठीक है, जहां से आपको लकड़ी चाहिए वहां आपने ले ली, अब जरा रुको, वहां पर नया वेजिटेशन आने दो, नई वनस्पति लगने दो, उसके बाद आप फिर ले जाना। तो नेचर ने ये मना नहीं किया कि आप उपयोग नहीं करना। नेचर ने बोला सौ परसेंट जो चीजें बनाई हैं वो ह्यूमन के ही लिए बनाई गई हैं, उसको रहने के लिए जितनी भी जीव हैं उन्हीं के लिए ही बनाई गई हैं, मगर काम क्या करना, थोड़ा सा पहले रुकना है और फिर आपको आगे की तरफ बढ़कर जाना है। तो ये थ्योरी बोलती है स्टॉप एंड गो थ्योरी कहलाती है। रुको और जाओ सिद्धांत भी इसी से निकल कर आता है, इसी से निकल कर आता है। हाँ सेबानी, मीन्स में बिल्कुल लिखा जा सकता है, इस वाले पॉइंट में बिल्कुल यहां पर लिखा जा सकता है। <clears throat> अरे बात समझ में, यही सिद्धांत, ये देखो कल हम जो बात कर रहे थे किसके ऊपर, हम बात कर रहे थे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर चर्चा कर रहे थे, धारणीय विकास के ऊपर हम बात कर रहे थे। हमने बोला ऐसा विकास जो कि पर्यावरण को मद्देनजर रखकर किया जाता है, इसे कहा जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहा जाता है, या धारणीय विकास इसे कहा जाता है। तो ये जो धारणीय विकास जो है, ये जो अवधारणा है, ये जो कंसेप्ट है, वो इसी सिद्धांत से या इसी अप्रोच से निकल के आता है। ये क्या कह रहा था कि भाई साहब विकास ऐसा करो जो कि पर्यावरण के मद्देनजर हो, मतलब संसाधनों का हम ऐसा उपयोग करें कि आने वाली पीढ़ी भी इन रिसोर्सेस का यूज कर पाए। तो हमने क्या बोला कि ये जो सिद्धांत है सस्टेनेबल डेवलपमेंट थ्योरी, वो भी इसी से निकल कर आई है। तो यहां पर वरीयता किसी को भी यहां पर नहीं दी है, बस यहां पर यह बताया गया है कि भाई साहब कि ह्यूमन और नेचर दोनों के क्या है, एक दूसरे के क्या है, ये पूरा आप इसे बोल सकते हो, एक दूसरे का वो सहयोग यहां पर करते हैं। तो नेचर ने जितनी भी सुविधाएं दी हैं, जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उन्हीं के लिए ही सुविधाएं दी हैं, इसकी आवश्यकताएं पूरी यहां से हो जाएंगी। हाँ, ग्रीड पूरा यहां पर नहीं होगा, और आवश्यकताओं पूरा करने के लिए भी ये थ्योरी यहां पर दी गई, स्टॉप एंड गो थ्योरी यहां पर दी गई है, रुको और जाओ सिद्धांत यहां पर दिया गया है।
सो आप देखो ये है क्या न्यू डिटर्मिनिज्म अप्रोच आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो बहुत सारे लोग उसमें शामिल थे, जैसे ग्रिफिथ टेलर साहब हैं, ओ एच के स्पेट साहब हैं, ऐसे क्या भूगोलवेत्ता जियोलॉजिस्ट ने यहाँ पर दिया। तो इन्होंने क्या बात की, उन्होंने बोला कि भाई नेचर का वन साइड एक्सप्लॉयटेशन, एक पक्षीय दोहन भाई साहब बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं होना चाहिए। यदि एक पक्षीय दोहन होगा तो सभी के लिए क्या है भाई, ये तो नुकसानदायक है। तो यहाँ पर ये बताया है। तो यहाँ पर क्या बोला है उन्होंने, प्रकृति के संदर्भ में क्या बोला उन्होंने, भाई साहब रुको और जाओ सिद्धांत यहाँ पर दिया, स्टॉप एंड गो थ्योरी या स्टॉप एंड गो डिटर्मिनेशन यहाँ पर दिया। तो ये नीति क्या बोलती है कि प्रकृति की भाई अपनी सीमाएं हैं, भाई एक निश्चित सीमा तक ये परिवर्तन यहाँ पर कर सकता है। इसके अलावा देखो हमने बात की थी ना, टिकाऊ विकास, शाश्वत विकास, या ढेर सारे इंग्लिश में एक ही नाम है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, यहीं से क्या है संबंध रखता है, या सस्टेनेबल डेवलपमेंट की थ्योरी इसी सिद्धांत से आती है, जिसको हम बोलते हैं क्या, नियो डिटर्मिनिज्म अप्रोच, नवनियतिवादी सिद्धांत। आई बात समझ में, सब मीन्स में लिखने को आता है। इसके बारे में मुख्य बातें हमने क्या सीख ली, हमने मुख्य बात इसके बारे में सीखी। तो स्टॉप एंड गो थ्योरी और सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये सारी बातें यहाँ पर दी गई। तो ये सबसे सटीक सिद्धांत है, सभी लोगों ने इसी सिद्धांत को ही यहाँ पर माना है। यही सिद्धांत सभी लोग क्या करते हैं, वर्तमान समय में मान रहे हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़े इसके अपन। हाँ, अब कुछ और सिद्धांत अब देख लेते हैं हम। कुछ और छोटे छोटे सिद्धांत यहाँ पर दिए हैं, तीन तो मुख्य सिद्धांत थे। अगला सिद्धांत देखो, अगला सिद्धांत यहाँ पे बता है कृतिवाद सिद्धांत आपको दिखाई दे रहा होगा। देखो आप, ये लिखा है, कृतिवाद सिद्धांत, ठीक है। तो ये सिद्धांत क्या बता रहा है, ये भी वही बात तो उसी के ऊपर कर रहा है, नियो डिटर्मिनिज्म थ्योरी के ऊपर ही यहाँ पर ये बात कर रहा है। तो ये सिद्धांत यहाँ पर ये बता रहा है कि हम क्या काम कर सकते हैं, हम प्रकृति को एक निश्चित सीमा तक क्या कर सकते हैं, यहाँ पर सहनीय सीमा तक क्या कर सकते हैं, उसमें परिवर्तन कर सकते हैं, उसके बाद परिवर्तन नहीं कर पाएंगे। तो ये जो बाकी के जो छोटे-छोटे सिद्धांत हैं उसी नियो डिटर्मिनिज्म थ्योरी से ही निकल के यहाँ पर आ रहे हैं। तो यहाँ पर ये बोला है कि भाई साहब ये जो हम प्रकृति में परिवर्तन कर रहे हैं, तो हम प्रकृति में कैसा एक निश्चित सीमा तक ही क्या कर सकते हैं, परिवर्तन यहाँ पे कर सकते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर नहीं कर सकते। इसे नाम दिया गया कृतिवाद सिद्धांत, इसे कहा गया है। अगला बता है नॉर्मेटिव अप्रोच दिया गया, मानकीय दृष्टिकोण यहां पर दिया है। तो ये नॉर्मेटिव अप्रोच भी नियो डिटर्मिनिज्म थ्योरी से ही निकल के आया है। तो अब यहां पर ये क्या बताता है, मानकीय दृष्टिकोण या नॉर्मेटिव अप्रोच क्या बताती है, तो वो ये बताती है कि ये उस संबंध की व्याख्या कर रही है जहां पर नेचर और ह्यूमन दोनों कैसे हों, सर्वोत्तम या आइडियल स्टेज में हों। नेचर और ह्यूमन वो कैसे हों, एक आदर्श अवस्था में हो या आइडियल स्टेज में हो। तो भाई ये बता रहे कि भाई दोनों के बीच में संबंध कैसा होना चाहिए। तो उन्होंने बोला कि भाई संबंध बहुत ही बढ़िया संबंध यहाँ पर होना चाहिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो कि हम बोलें कि कोई प्राइमरी है तो इनकी अवस्था कैसी मानी गई है, इनकी अवस्था मानी गई है कि भाई आइडियल स्टेज है, मतलब यहाँ पे दोनों के बीच में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है। इसको लोगों ने नाम क्या दे दिया, नॉर्मेटिव अप्रोच यहाँ पर नाम दे दिया है। अगला इकोलॉजिकल अप्रोच यहां पर बता रही है। तो यह अवधारणा क्या बता रही कि मनुष्य पारिस्थितिक तंत्र के एक घटक मानते हुए, मनुष्य क्या है, प्राकृतिक प्राकृतिक तंत्र का क्या है, एक घटक यहां पर है। यह है क्या, इकोलॉजिकल अप्रोच क्यों है, तो हमें पता है एनवायरनमेंट की हमने बात जब कभी भी की है।
तो हमने जब भी कभी भी बोला है कि भाई नेचर में पर्यावरण में जो बायोटिक सिस्टम है इसी में ह्यूमन आता है, ह्यूमन भी क्या है, एक एनिमल ही है, हाँ मगर सोशल है, तो लोगों ने बोल दिया सामाजिक क्या है, ये प्राणी यहाँ पर है। तो ये सिद्धांत क्या बताता है? तो ये सिद्धांत आपको ये बताता है कि जो मनुष्य जो है ये प्रकृति का क्या है, एक घटक ही तो है, एक भाग ही तो यहां पर है। तो ये सिद्धांत यहां पर ये बताता है। कौन सा? इकोलॉजिकल अप्रोच। ठीक है, तो हमने यहां पर छह अप्रोच अभी तक यहां पर देखे, ह्यूमन और एनवायरनमेंट। जब कभी भी मीन्स में लिखने को आता है मनुष्य और प्रकृति के बीच संबंध या अवधारणा को आपको बताना है, तो आप इसी तरीके से आप बना के बताइएगा जैसा मैं आपको बना के बता रहा हूं। तो यहाँ पे छह संबंध हमने यहाँ पर देखे, तो उनको आप बिल्कुल बता सकते हैं। पहला हमने देखा कौन सा? नियतिवादी। दूसरा अपन ने देखा संभववादी। तीसरा हमने देखा नवनियतिवादी। फिर हमने देखा कृतिवादी या कृतिवाद। फिर हम देखा पारिस्थितिक दृष्टिकोण, पारिस्थितिकी दृष्टिकोण, और एक और हमने ये देखा मानकी दृष्टिकोण।
ये तो छह संबंध हमने यहां पर देखे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, अब आगे का हमारा ये क्या था, ये हमने अभी तक ये देख लिए कि कौन कौन से संबंध है, कैसे कैसे अप्रोच यहां पर दी गई हैं। अब हम आगे की तरफ बात करते हैं तो आगे हमें दिखाई दे रहा है क्या, इसे कहा जाता है धारणीय विकास के सिद्धांत कहा जाता है, थ्योरी ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट। हमने ये तो सीख लिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, हमने ये तो बिल्कुल यहां पर सीख लिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, धारणीय विकास क्या होता है। ये बात हमें बड़ी अच्छी समझ में आ गई कि हमने बोला भाई साहब ऐसा विकास करें, इंग्लिश में भी लिखा है ना, इंग्लिश में यहां पर लिखा है, आपके जगह नहीं बच रही थी तो उसको मैंने आगे कर दिया। तो बात करते हैं, हमने पहले सस्टेनेबल डेवलपमेंट हमने देख ही लिया था कि धारणीय विकास क्या कहलाता है। तो हमने बोला धारणीय विकास क्या कहलाता है कि ऐसा विकास हम कर रहे हैं जो कि पर्यावरण, पर्यावरण को मद्देनजर रखकर हम कर रहे हैं, ये धारणीय विकास कहलाता है। ठीक है, सब लोगों ने मान लिया। अब लोगों ने पूछा धारणीय विकास कैसे करें, हमें फैक्ट्री लगानी है, कैसे लगाएं फैक्ट्री बताओ जरा, हमें तो विकास भी तो करना है और नेचर में रहकर ही विकास करना हो, तुम कह रहे हो नेचर को नुकसान ना हो, मैं फैक्ट्री लगाऊंगा तो धुआं निकलेगा, अब बताओ कैसे करें। तो हमने बोला कि विकास हम कैसे करें, डेवलपमेंट हम कैसे करें, उसको समझाने के लिए ये क्या देखो लिखा है, धारणीय विकास के सिद्धांत, ये है थ्योरी ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट। हमने बोला हम विकास कैसे यहां पर करें, तो हमने बोला विकास करने के लिए हमने कुछ बातें हमने दिए, कुछ हमने सिद्धांत हमने दिए, कुछ हमने बिंदु हमने दिए, हमने बोला इनके ऊपर काम करेंगे तो पर्यावरण को कम से कम से कम नुकसान यहां पर होने वाला है। हाँ जी, मैं ही पूरा कराऊंगा भाई, है ना आयुष, पूरा पर्यावरण पर्यावरण मैं ही आपको बताऊंगा, ठीक है। हाँ जी, हाँ, स्नातक में पढ़े होंगे आपने ये। तो हमने बोला कि भाई धारणीय विकास हम करें, तो सर आपने तो बोल दिया है कि हम पेट्रोल का हम ऐसा यूज करें कि हमारी आने वाली पीढ़ी भी पेट्रोल का यूज कर पाए, कैसा यूज करें हम अब, कुछ उसके बिंदु हैं बताओ, गाइडलाइन है कुछ क्या कि किस तरीके से हम उसका उपयोग करें कि भाई ये जो हम आज उपयोग कर रहे हैं हवा पानी का या पेट्रोल डीजल का उपयोग जो हम कर रहे हैं, कोयले का यूज हम कर रहे हैं, हम इसका उपयोग कैसा करें कि आने वाली पीढ़ी भी इसका उपयोग कर पाए। इसको समझाने के लिए या इसको बताने के लिए कि भाई साहब किस तरीके से आप काम करो, जब वो कहलाएगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहलाएगा, तो ये दिए गए हैं, उसके संबंध में सिद्धांत दिए गए हैं। मीन्स में क्वेश्चन आते हैं, धारणीय विकास क्या है, धारणीय विकास से जुड़े हुए सिद्धांतों की विवेचना करिए।
सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर क्वेश्चन बने हुए हैं, उसको डिस्क्राइब करना पड़ता है, उससे जुड़े हुए प्रिंसिपल कौन कौन से हैं। तो आपने ये तो बोल दिया कि सर कि भाई हम ऐसा विकास कर रहे हैं जो कि पर्यावरण को मद्देनजर रखकर कर रहे हैं। मैंने बोला बताओ भाई तुम कैसा विकास कर रहे हो, तुमने बोला कि फैक्ट्री लगानी है, मैं बोला चलो फैक्ट्री लगाओ, मगर धुआं निकलेगा, अब क्या होगा, अब विकास कैसा है तुम्हारा ये। तो उस विकास हम करें कैसा कि भाई पर्यावरण को न्यूनतम नुकसान हो, मिनिमम उसमें क्या हो, मिनिमम उसमें पोल्यूटेड एयर हो या मिनिमम उसमें नुकसान यहां पर हो, उस नुकसान को कम करने के लिए कुछ हमने बिंदु सुझाए हैं, कुछ हमने पॉइंट बताए कि तुम ऐसा ऐसा काम करोगे ना तो काम भी तुम्हारा बन जाएगा और नेचर को नुकसान भी कम होगा। इसे ही बोला जाता है क्या, धारणीय विकास के क्या सिद्धांत कहा जाता है। थ्योरी ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट ये जो लिखा हुआ है यही है क्या, धारणीय विकास के सिद्धांत। सर कैसे सिद्धांत हैं, जरा एक एक करके जरा बता दो जो कैसे कैसे सिद्धांत है। तो सबसे पहले देखो क्या लिखा है, इकोलॉजिकल लिटरेसी लिखा है, लिखा है पारिस्थितिकी, इसको सुधार के करेंगे हम इकोलॉजिकल। पहला बिंदु हमने बोला क्या, हमने बोला पारिस्थितिकी साक्षरता। सर ये क्या है, हम विकास की बात कर रहे थे, आप पढ़ाई लिखाई की बात पे आ गए। इकोलॉजिकल लिटरेसी, पारिस्थितिक साक्षरता। सर इसका मतलब क्या है, पारिस्थितिक साक्षरता का मतलब यहां पर यह है कि प्रकृति के बारे में या नेचर के बारे में आपको पता होना चाहिए, पर्यावरण के बारे में। देखो इसी साक्षरता से के कारण ही, इसी साक्षरता के कारण ही आ, सर मीन में भी राइट कर दीजिए, कर दिया है, उसमें भी कर दिया है मैंने राइट, इसलिए मैं दोनों देखते जाता हूँ ना, कुछ गलतियां होती तो मैं सुधारते जाता हूँ। और रुचिता, रुचित्रा, हाँ, तो पारिस्थितिक साक्षरता क्या कहलाती है, देखो मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं। बच्चा मेरे ख्याल से सिक्स स्टैंडर्ड में आता होगा, छठवीं क्लास में बच्चा आता होगा, मेरे ख्याल से और पहले से वो पर्यावरण पढ़ता है, मुझे अब आइडिया नहीं कौन सी क्लास में इन्वायरमेंट इंक्लूड है, कौन सी क्लास में इन्वायरमेंट इंक्लूड है, मुझे बिल्कुल भी आइडिया यहां पर अब नहीं है। इन्वायरमेंट कल चौथी या पांचवी क्लास है, फोर्थ या फिफ्थ क्लास से इन्वायरमेंट आ जाता है। तो वो क्या बोलता है, हमारे आसपास की चीजें, थिंग सराउंडिंग, आसपास में सराउंडिंग में कौन कौन सी हैं, बता प्लांट है, ट्री है, ये हैं। तो हम क्या काम कर रहे हैं, हमने बोला भाई हम धारणीय विकास करेंगे तो सबसे पहले हमें ये बताना होगा कि जो इन्वायरमेंट जो है ये प्राइम पर क्यों है, इसका मुद्दा क्या है, क्यों जरूरी है, क्यों हम इसकी रक्षा करें। तो हमें ये बताना पड़ेगा कि भाई साहब हम इसके अंदर रहते हैं, ऑक्सीजन हमें यहीं से मिलती है, भोजन पानी हमें यहीं से मिलता है। तो हम बहुत प्राइमरी लेवल से क्या काम करते हैं, पारिस्थितिक साक्षरता के ऊपर काम करने लगे हैं, इकोलॉजिकल लिटरेसी के ऊपर हम यहां पर काम करने लगे। तो मेरी कल क्लास सिक्स सेवन से आपको देखने को मिल जाएगा, सिक्स सेवन से आपको देखने को यहां पर मिल जाएगा।
हाँ, फर्स्ट क्लास में लिविंग नॉन लिविंग के बारे में बताने लगते हैं। तो हम क्या काम कर रहे हैं, हम बच्चे को बचपन से सिखा रहे हैं कि भाई साहब देखो हम रह कहाँ पे रहे हैं, हम नेचर में रह रहे हैं, नेचर हमें क्या दे रहा है और हम नेचर को क्या दे रहे हैं। तो धारणीय विकास के लिए सबसे पहला यही है। दूसरा बात करते हैं ग्लोबल प्रोटोकॉल और संधियां, मतलब ट्रीटीज, जो वेरियस ट्रीटीज और प्रोटोकॉल, संधियां। ये देखो आप, हमने बोला हमने पर्यावरण को बचाने के लिए कई प्रोटोकॉल साइन किए। जैसे प्रोटोकॉल देखो आप, नाम सुना होगा आपने, क्योटो प्रोटोकॉल, नाम सुना किसी ने? नाम सुना है? मॉन्ट्रियल, नाम सुना है? ये क्या है sir? Kyoto protocol, Montreal protocol, ये क्या है? तो हमने ये बोला देखो भाई, हमने पर्यावरण को बचाने के लिए वैश्विक संदर्भ में हमने ग्लोबली कुछ हमने प्रोटोकॉल साइन, प्रोटोकॉल का मतलब होता है आ, नियमों का संग्रह या नियमों का पुलिंदा। प्रोटोकॉल का मतलब ये, जैसे फॉर एग्जाम्पल देखो, जब कभी भी आप सिलेक्ट होंगे, सपोज आप बने एसडीएम आप बने, तो एक आपका प्रोटोकॉल होगा, उसी प्रोटोकॉल के तहत रह के आपको काम करना है। आपका एक प्रोटोकॉल होगा तो उसी प्रोटोकॉल के तहत में रह के आपको काम करना रहता है। तो आपने सुना होगा ना, जैसे फॉर एग्जांपल बात करूं प्रोटोकॉल की, हाँ मैंने एक न्यूज देख रहा था, तो वहां पर क्या हुए, वहां पर एक कलेक्टर साहब थे जो मोदी जी से मिल रहे थे, वो बढ़िया अपना चश्मा लगाए हुए थे धूप वाला, और मोदी जी से हैंडशेक कर रहे थे। तो लोगों ने बोला ये इनकी प्रोटोकॉल में शामिल नहीं है कि इतने वरिष्ठ जन से आप चश्मा लगाकर आप मिले, ऐसा कुछ बात हुई थी, उनको बाद में और कहीं अटैच यहां पर किया गया था। प्रोटोकॉल का मतलब होता है क्या, bunch of rules and regulation, नियमों का संग्रह, ये कहलाता प्रोटोकॉल कहलाता। जैसे जब कभी भी आप एसडीएम बनेंगे या डीएम जब भी आप बनेंगे तो आपको क्या मिलेगा, इस मान लो कहीं चुनाव होने वाले हैं तो चुनाव में कुछ आपको अतिरिक्त शक्तियां यहां पर दी जाएंगी कि आप क्या क्या यहां पर कर सकते हैं, आपको यह भी बताया जाएगा क्या आप नहीं कर सकते हैं। तो ये क्या है, वो है आपका प्रोटोकॉल है, उसी नियम के तहत ही आपको काम करना होगा, अदरवाइज आपके ऊपर गाज गिरेगी फिर। तो प्रोटोकॉल कहलाता है कि नियमों का संग्रह या नियमों का पुलिंदा, इसे आप यहां पर बोल सकते हो। तो हमने बोला भाई साहब पर्यावरण को बचाने के लिए हमने ग्लोबली प्रोटोकॉल भी तो साइन किए हैं। जैसे हमने बोला क्योटो प्रोटोकॉल, क्योटो क्या है, ये जापान का एक शहर है भाई साहब, जहां पर हमने जो ग्रीन हाउस गैसेस जो होती है ना, ग्रीन हाउस गैसेस, कौन कौन सी green house gases, main carbon dioxide, फिर मीथेन आपको देखने को मिलेगी सी एच फोर, फिर आपको नाइट्रस ऑक्साइड देखने को मिलेगी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और वाटर वेपर, ये ग्रीन हाउस गैसेस हैं। तो ग्रीन हाउस गैसों को कम करने के लिए हमने वैश्विक एक समझौता साइन किया है। इस समझौते को नाम क्या दिया है, क्योटो प्रोटोकॉल, क्योंकि जहां पर समझौता साइन हुआ क्योटो जापान का शहर, तो नाम दे दिया क्योटो प्रोटोकॉल। तो सर मॉन्ट्रियल कहां पर है, तो मॉन्ट्रियल भाई साहब शहर है कनाडा का, इस समय तो बड़ा चर्चा में चल रहा है।
जस्टिन ट्रूडो साहब बड़े ट्रोल हो रहे हैं कनाडा पे। कनाडा का शहर कौन सा? मॉन्ट्रियल। अब कनाडा के शहर मॉन्ट्रियल में क्या हुआ? तो हमने बोला कि जो ओजोन लेयर जो है, ओजोन लेयर डिप्लीशन के लिए हमने क्या काम किया, यहां पर हमने एक समझौता साइन किया कि भाई साहब ओजोन लेयर क्या हो रही है, कम हो रही है। तो उसके लिए हमने एक समझौता यहां पर साइन किया, कहां पर? मॉन्ट्रियल में। तो नाम क्या हो गया? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हो गया। तो हमने बोला जब भी हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट करेंगे, धारणीय विकास करेंगे, तो भाई साहब सबसे पहले एजुकेशन नंबर प्राइम पर आएगी। दूसरा हमने बोला क्या, हम वैश्विक संदर्भ में हम कई ट्रीटी साइन करेंगे, हम कई संधियां हम यहां पर क्या करेंगे, हम साइन यहां पर करने वाले हैं। नहीं, मेन ये है, पहली गैस ये है कार्बन डाइऑक्साइड, इसका योगदान होता साठ परसेंट, मीथेन का योगदान होता ग्रीन हाउस गैस में बीस परसेंट, और ये तीन जो गैसें आपको दिखाई दे रही हैं इन तीनों का योगदान होता है बीस परसेंट। ये हैं ग्रीन हाउस गैसेस। चलो आगे हम बात करते हैं। हाँ, अब हमने बोला कि भाई अब धारणीय विकास कर रहे हैं हम, और क्या काम करें? सर आपने दो काम तो बता दिए, पहला काम ये रहा, दूसरा काम ये रहा, तीसरा काम देखो क्या है, तीसरा काम ये रहा। तीसरा काम मतलब तीसरा उसका बिंदु, हमने बोला जनमत, जल नहीं है ना है ये जनमत। जनमत का निर्माण करना, सामाजिक कार्यकर्ता, एनजीओ और पर्यावरण पर्यावरणविद के सहयोग से क्या करना, यहां पर काम करना। बात को समझ आ रही है? हाँ जी, सोशल वर्कर भी शामिल हो जाएंगे, एनजीओ भी शामिल हो जाएंगे और एनवायरमेंटलिस्ट भी यहां पर शामिल हो जाएंगे। हमने बोला तीसरा बिंदु यहां पर यह है कि जनमत का निर्माण करना। जनमत का निर्माण यहां पर क्या है? जनमत का मतलब यह है कि हमें लोगों को बताना कि भाई साहब देखो पर्यावरण कितना महत्वपूर्ण मुद्दा है, तो हम एक मुद्दे के ऊपर काम यहां पे कर रहे हैं। जनमत का हम क्या कर रहे हैं, यहां पर निर्माण कर रहे हैं। हमने बोला सामाजिक कार्यकर्ताओं का सहयोग लेना, एनजीओ का सहयोग लेना, नॉन एनजीओ का सहयोग लेना। आपने कभी देखा है कभी भी कोई बड़ा मुद्दा होता है, हम किसी इन्फ्लुएंसर को लेकर आते हैं, इन्फ्लुएंस जो आपको इन्फ्लुएंस कर दे, जो आपको अपने प्रभाव में ले ले। जैसे बहुत अच्छी बात बताता हूं, हमने जब पोलियो एरेडिकेशन प्रोग्राम चलाया, पोलियो का समूल नाश हमने जब प्रोग्राम यहां पे चलाया, तो हम पता किसको लेकर आए? आपने देखा होगा, आप सभी ने बचपन में देखा होगा, अमिताभ बच्चन साहब उसका ऐड किया करते थे पोलियो का। देखा है? देखा किसी ने? क्यों? क्योंकि हम किसी एक ऐसे प्रभावशाली व्यक्तित्व को यदि हम लेकर आते हैं तो लोग उसकी बात क्या करते हैं, मानते हैं, क्योंकि लोगों ने उसको आइडियल माना है। तो यदि वो बोलेगा तो लोग काम वहां पर करते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? क्यों? क्योंकि वो इन्फ्लुएंसर है, वो इन्फ्लुएंस कर देता है लोगों को, वो अपने लोगों को प्रभाव में ले लेता है। ये वो बोलता है, लोगों को ये लगता है कि भाई वो सही व्यक्ति है, तो वो जैसा बोलता है वैसा वो यहां पे काम करता है।
तो यही तो एक प्रकार का क्या है, जनमत का निर्माण हमने किया था। हमने बोला कैसे करें, हम लोग किसी प्रभावी व्यक्तित्व को हम यहां पर लेकर आ जाएं, तो वो क्या काम करेगा, वो भी काम करेगा, ढेर सारे एनजीओ करेंगे, है ना। तो आजकल तो बड़ा ये चलता है कि आ, किसी प्रभावशाली व्यक्तित्व से किसी बात को यहां पर कहलवाना। या आपने देखा होगा आ, जब कभी भी कोई फंक्शन कराए जाते, मान लो किसी भीड़ इकट्ठा करनी है तो किसी कोई कलाकार को बुलाया जाता है। अब मान लो फंक्शन कोई राजनीतिक फंक्शन था, अब राजनीतिक फंक्शन में आजकल भीड़ उतनी ज्यादा नहीं आती है, तो राजनीतिक फंक्शन में भीड़ ज्यादा लाने के लिए हमने क्या बोला, हमने बोला एक काम करते हैं, दशहरे का कार्यक्रम है, दशहरे में हम बुला लेते हैं सोनू निगम साहब को बुला लेते हैं, वो गाना भी गाएंगे और वहीं पर हमारे एक्स वाई जेड मंत्री जी भी आएंगे। तो भीड़ जुटा ली, क्योंकि भाई वो जो व्यक्ति है वो कला के काम कारण वहां पे जाना जा रहा है, लोग तो उसको देखने के लिए आए। तो माइक गाने सोनू निगम को पहले नहीं दिया जाएगा, सोनू निगम को माइक सबसे आखिरी में दिया जाएगा, जब तक पूरा भाषणबाजी यहां पर हो जाएगी, उसके बाद सोनू निगम को माइक दिया जाएगा। क्यों? तो उसने गाना गाया, उसका गाना खत्म हुआ तो कोई किसी का भाषण नहीं सुनेगा, सब घर चले जाएंगे। तो हम किसी प्रभावशाली व्यक्तित्व के माध्यम से भी हम एक काम कराते हैं, बिल्कुल हम काम यहां पे कराते हैं। फिर बोला उत्पादन का विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ प्रोडक्ट, उत्पादन को क्या करना, अलग अलग। विकेंद्रीकरण का मतलब यहां पर यह है कि एक ही यूनिट का ना होना, एक ही यदि इकाई होगी तो दबाव यहां पर ज्यादा है, यदि उसकी इकाइयां ज्यादा है, विकेंद्रीकरण डिसेंट्रलाइजेशन क्या है यहां पर, मॉडल यहां पर है, तो वहां पर क्या होगा, उत्पादन का विकेंद्रीकरण यहां पर होगा, तो ऊर्जा भी क्या लगेगी आपकी, कम यहां पर लगने वाली है। अभी एक ही मिल पर दबाव था, अब चार मिल हो गई है यहां पर। हाँ, बहुत सारे बहुत सारे ऐसे लोग हैं, साइन, बहुत सारे ऐसे लोग हैं। अगला हमने क्या बोला, संसाधन का क्या करना, संसाधन का संरक्षण करना। अगला देखो अब ये लिखा, रिसोर्स का क्या करना, कंजर्वेशन करना। जितने भी आपको संसाधन दिए गए हैं, चाहे कोयला है, चाहे मिट्टी का, चाहे आपका पेट्रोलियम ऑयल जो है, चाहे आपका प्लांट ही क्यों ना हो, पौधे ही क्यों ना, ये भी तो एक प्रकार के रिसोर्स हैं, ये भी तो एक प्रकार के, इस सबका क्या करना, कंजर्वेशन करना, ये भी इसमें ही क्या किया गया है, शामिल किया गया है।
हाँ जी, ठीक है, चलो अगला क्या देखो, अगला क्या है, प्रभावशाली जवाबदेही तंत्र। सर ये क्या है? Accountability mechanism, effective accountability. Accountability का मतलब होता है जवाबदेही। फॉर एग्जाम्पल यदि मैं आपसे बात करूं, मैं आपसे बोलूं यार मैंने कहा ये सागौन का पेड़ लगा इसको काट के बेच दो। मैंने बोला आपसे सागौन का पेड़ लगा तो काट के बेच दो। आप बोलो सर नहीं, सागौन का पेड़ है, यदि किसी ने काटते हुए देख लिया तो पुलिस को फोन कर देगा, पुलिस आएगी, पुलिस पकड़ के ले जाएगी, वो सागौन की जितनी भी सिल्लियां वो जब्त कर लेगी, हमारा जो वाहन है जिसे हम वो लेकर जा रहे हैं वो राजसात कर देगी सर वाहन को भी। मैंने बोला हाँ हो जाएगा। बस इसका मतलब क्या है, आपके पास एक जवाबदेही तंत्र होना चाहिए, एक अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए कि भाई हम ऐसा करेंगे तो हमें वहां पर ऊपर जवाब देना पड़ेगा। कोर्ट में आपसे पूछेगा, लॉर्ड से पूछेंगे, बताओ कि भाई साहब तुमने काटा है, क्यों काटा है। तो एक जवाबदेही तंत्र होना चाहिए। जैसे हम बात करते हैं अफ्रीकन कुछ हम देशों की अपन बात करें, या सोमालिया जैसे देशों की हम बात करें, यहां पर एनआरकी है, अराजकता है, गन का शासन जो बंदूक लेकर चल रहा उसी का शासन है। तो उसने बोला कि भाई हम बंदूक की नोक पर हम पेड़ को काट रहे हैं, कोई क्या कर लेगा, कोई है ही नहीं, कोई अकाउंटेबिलिटी ही नहीं है, जवाबदेही तंत्र ही यहां पर नहीं है। मगर हमारे यहां तो जवाबदेही कम से कम एक तंत्र है, हमें जवाब देना पड़ेगा, तो कम से कम एक चीज से तो हमें बचना रहेगा। तो अकाउंटेबिलिटी क्या है, बहुत ज्यादा, ये भी क्या है, प्रभावशाली है इसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए। मतलब जब हम भी धारणीय विकास जब करते हैं तो उसके लिए जरूरी क्या होता है, अकाउंटेबिलिटी क्या है यहां पर जरूरी। अगला क्या है, पांच हो गए, छह, छठवें की अपन बात करते हैं क्या, परियोजना मूल्यांकन। परियोजना मूल्यांकन का मतलब यहां पे क्या है, परियोजना मूल्यांकन देखो, परियोजना मूल्यांकन को अपन थ्री ई भी यहां पर बोलते हैं, थ्री ई। पहला ई क्या कहलाता है, ये देखो पहला ई कहलाता है environment protection, second E ecological balance, और तीसरा कहलाता है इकोनॉमिक एफिशिएंसी। हम अभी वही चल रहा है अपना, चल अपना वही रहा है, देखो आप अपना टॉपिक अभी चेंज नहीं हुआ है, टॉपिक हमारा यही चल रहा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, धारणीय विकास के कौन कौन से सिद्धांत हैं। तो हमने ये सिद्धांत देख लिए। एक और अंतिम सिद्धांत है और काफी मजबूत सिद्धांत भी है, इसे लोग बोलते हैं परियोजना मूल्यांकन। परियोजना मूल्यांकन का मतलब क्या है, इसको थ्री ई से क्या करते हैं हम डिनोट करते हैं, थ्री ई से हम इसे प्रदर्शित करते हैं। पहला ई हमें यह बताता है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, पर्यावरण सुरक्षा, इसके लिए हमने ढेर सारे कानून, नियम, अधिनियम बनाए हैं। इसके अलावा इकोलॉजिकल बैलेंस, तीसरा बताता है इकोलॉजिकल एफिशिएंसी। तो ये भी क्या है, धारणीय विकास के सिद्धांत में जरूरी है। कौन सा, परियोजना का मूल्यांकन।
तो ये परियोजना के मूल्यांकन में थ्री ई यहां पर शामिल है। एक बार पीटी एग्जाम में पूछा था कि जो परियोजना मूल्यांकन में थ्री ई में से कौन सा सही है, अलग अलग नाम लिखे थे ई से, तो आप याद कर लीजिए या देख लीजिएगा, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन, बैलेंस और इकोनॉमिक एफिशिएंसी। ठीक है, तो यहां तक अपना क्या था, यहां तक अपना था क्या, आ, सतत विकास के सिद्धांत, जो हमें छह सिद्धांत हमने यहां पर देखे। तो बिंदु वाइज हमने एक करके सिद्धांत देखे, किस तरीके से हम इसे लागू कर सकते हैं, किस तरीके से हम काम करेंगे कि जो सतत विकास के जो एम है या लक्ष्य है, इनकी हम पूर्ति यहां पर कर पाए। हाँ जी, हाँ, अब बात करते हैं, देखो अब हम बात करते हैं किसके ऊपर, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हम गोल की हम बात करते हैं। देखो ध्यान से, sustainable development goal, हमने बोला कि धारणीय विकास को हमने अपना तो लिया, मगर इसके लिए हमने कुछ क्या किए, लक्ष्यों का निर्धारण किया, कुछ हमने यहां पर लक्ष्य बनाए हैं। तो हमने सोचा कि भाई हम सतत विकास कर तो रहे हैं, तो इसके लिए जब हमने लक्ष्य यहां पर बनाए हैं, इन लक्ष्यों को हम कैसे यहां पर प्राप्त कर सकते हैं। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब यहां पर यह होता है सत्या कि उत्पादन का विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण का मतलब यहां पर है, अभी एक ही यूनिट कोई काम कर रही थी तो उसके ऊपर दबाव क्या था, ज्यादा था। तो हमने क्या काम किया, उसको सब यूनिट उसकी डिवाइड हमने कर दी। सपोज कोई मिल थी, या सपोज हमने एग्जाम्पल हमने बोला, हमने बोला कोयला, तो हमने बोला कोयला निकल रहा है कहां से, हमने बोला कोयला उत्पादक क्षेत्र, आपने बोला कि गोंडवाना लैंड जो है, झारखंड वाला एरिया जो है, हमने बोला यहां से कोयला निकल रहा है। तो हमने बोला झारखंड से कोयला निकलना क्या और कहीं से भी निकलना, आपने बोला तलचेर उड़ीसा वाला एरिया भी है वहां से भी निकल रहा है, आपने बोला जम्मू कश्मीर वाला एरिया है वहां से भी, रियासी डिस्ट्रिक्ट है वहां से भी यहां पर निकल रहा है। तो हमने क्या बोला कि भाई इसको डिसेंट्रलाइज कर दिया, जहां पर एक जगह मांग ज्यादा आ रही थी तो मांग ज्यादा एक जगह आएगी तो जाहिर सी बात है वहां पर एक्सप्लॉइट ज्यादा होगा, वहां पर क्या होगा, एक्सप्लॉइट बोला हूं मैं, वहां पर उसका क्या होगा, खनन वहां पे ज्यादा होगा, माइनिंग वहां पे ज्यादा होगी। तो हमने बोला अलग अलग खदानों से आपूर्ति आप यहां से लेना, आप यहां से लेना, आप यहां से लेना। तो एक रिसोर्सेस जो लगातार खत्म हो रहा था तो धीमे धीमा खत्म यहां पर होगा, क्योंकि हमने डिसेंट्रलाइज मॉडल यहां पर लेकर आए हैं हम ये। हाँ, अब सोर्स तो वहीं पर है, वहां आसपास ही वहां पे आपको देखने को मिलेगा। तो डी विकेंद्रीकरण का मतलब यही है कि एक सेंटर में ना रखे, उसको अलग अलग जगह का कर देना, डिस्ट्रीब्यूट कर देना या उसको अपने को बांट देना। जैसा आपने बोला जंगल, तो आपने बोला कि जंगल से दक्षिण में जंगल बहुत ज्यादा, लकड़ी केवल वहीं से लें, हमने बोला पूरी वहां से ना लें, कुछ वहां से लें, कुछ यहाँ इस ऊपर वाले ले लें, ईस्टर्न घाट में भी आपको मिल जाएंगे, ईस्टर्न एरिया में भी मिल जाएंगे, ऊपर आपको मिल जाएंगे, श्रीनगर तरफ भी मिल जाएंगे। तो डिसेंट्रलाइज मॉडल पे हम काम कर रहे हैं, सीधी बात तो ये है।
अब हम बात कर रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट के, हम गोल के ऊपर बात कर रहे हैं। हमने कुछ लक्ष्य यहाँ पे निर्धारित किए हैं। लक्ष्य क्या है? तो हमने देखो यूएन जो था, यूएन में हमने बैठकर हमने क्या किए, कुछ लक्ष्य यहाँ पे निर्धारित किए कि हम ऐसे ऐसा काम करेंगे इस सस्टेनेबल गोल को अपनाने के लिए, सतत विकास को यहाँ पर अपनाने के लिए। तो कब हुई? 25 से लेकर 27 2015 में भाई साहब ये मीटिंग यहाँ पर हुई। कहाँ पर? यूएन में हुई। और सभी जितने भी सदस्य देश थे उन लोगों ने बोला भाई साहब कुछ हम काम करते हैं जो सस्टेनेबल गोल के लिए क्या क्या लक्ष्य यहाँ पर बताए गए हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो 17 लक्ष्य आपको देखने को मिलेंगे जिनको हमने क्या किया है, अपनाया है, मतलब उनके लिए हमने काम यहाँ पर किया है। तो देखो कब हुई मीटिंग हुई थी? मीटिंग हुई थी 2015 में, है ना, 2015 में हुई थी। तो हमने बोला कि भाई धारणीय विकास के लिए हम कुछ काम करते हैं। तो हमने 15 सालों के लिए, मतलब 2030 तक हमने बोला कुछ हमने गोल बना लिए कि जितनी भी जो कंट्री हैं, जितनी भी जो सदस्य देश हैं, वो क्या करेंगे, इसके ऊपर यहां पर काम करेंगे। तो सतत विकास के लिए 2000 सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए 2015 में क्या हुई, मीटिंग हुई, कहां पर? यूएन में हुई। यहां पर कुछ डिसाइड किया गया। तो यहां पर क्या डिसाइड किया, उन्होंने बोला कि 17 पॉइंट हम बता रहे हैं, 17 बिंदु हम बता रहे हैं। तो आने वाले समय में, मतलब आने वाले 15 सालों में हम ये 17 बिंदुओं के ऊपर काम करेंगे। अब वो बिंदु क्या है मैं अभी आपको बताता हूं एक एक करके। आ रही बात समझें? तो ये 15 साल कब हो जाएंगे? 2030 तक। तो 2030 पर हम फिर मीटिंग करेंगे भाई साहब कि हम वो गोल अचीव कर पाए हैं। तो सतत विकास जो है उसके हमने लक्ष्यों की पूर्ति के लिए 15 साल का समय दिया है कि हमने बोला 15 साल में हम ये 13 पॉइंट सभी देशों को बता रहे हैं कि सभी देश इन तेरह इन तेरह बोल रहा हूं, सभी देश इन 17 पॉइंट के ऊपर काम करें। अब वो 17 पॉइंट है क्या क्या, मैं अभी आपको एक एक करके बता रहा हूं। तो देखो 15 साल के लिए क्या किए गए, 17 लक्ष्य यहां पर निर्धारित किए गए। 2016 से जिन्हें 2030 की अवधि में क्या किया जा रहा है, हासिल कर लिया जाना था। 30 में अपना आगे करेंगे। इसमें बैठक में जो लोग जो थे, कितने लोगों ने भाग लिया, मतलब एक सौ तिरानबे देशों ने यहां पर भाग लिया 2015 में। तो हमने बोला कि भाई साहब 17 लक्ष्यों के ऊपर काम करते हैं, 15 साल तक काम करते हैं, 15 साल के बाद हम करेंगे रिपोर्ट यहां पर देंगे। सर ये 17 लक्ष्य कौन से हैं? ये रहे इनके 17 लक्ष्य रहे। पीटी में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कौन सा लक्ष्य शामिल है, कौन सा लक्ष्य शामिल नहीं है। अगला ये भी पूछा कब यहां पर इसका पूरा होना है, तो 2030 में होना है। कब हमने डिसाइड किया था, तो हमने 2015 में डिसाइड किया था कि इनके ऊपर हमें काम करना है। तो ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं 17 लक्ष्य आपको गोल दिखाई दे रहे हैं। अब इनको एक एक करके हम देखने वाले हैं कौन कौन से गोल हैं यहां पर।
कौन कौन से गोल हैं, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन करने के लिए मैं कल दूंगा ना खुशी, कल मैं क्वेश्चन दूंगा करने के लिए, है ना, अभी तो अपन पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सत्रह हमने गोल देखे, अब क्या क्या गोल लिखे हैं हम एक एक करके हम यहां पर बात करते हैं। पहला हमारा गोल क्या है? पहला गोल है नो पॉवर्टी, शून्य गरीबी। हमने बोला भाई साहब कोई भी गरीब नहीं रहना चाहिए। इन आने वाले जो हमने एक सौ तिरानवे देश जो बैठे थे, तो हमने बोला कि भाई आपके देश में भी जो बीपीएल वाले हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन वाले हैं, यहाँ पर कोई भी नहीं रहना चाहिए। तो पहला लक्ष्य का निर्धारण हमने क्या काम किया, शून्य गरीबी। ये क्वेश्चन बना है कि कौन सा लक्ष्य शामिल है, कौन सा लक्ष्य शामिल नहीं है। पीटी में, मेंस में पूरा पूछ लेता है क्या कि सतत विकास के इस लक्ष्यों को समझाइए। तो सत्रह लक्ष्यों के बारे में एक एक दो दो लाइन आपको लिखनी रहती है। तो पहला बोला गया कि भाई साहब कि दो हज़ार तीस तक इसको हमें अचीव करना है कि जितने भी जो सदस्य देश थे यहां पर कोई भी गरीब नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि हमें पता है जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट की हम यहां पे बात करते हैं, हम सब विकास की जब कभी भी बात करते हैं, तो आप सोचो गरीबी इसमें क्यों शामिल है? गरीबी शामिल इसलिए है क्योंकि भाई साहब इसके पास रोजगार नहीं है, तभी तो ये गरीब है ये। नहीं तो ये अपना काम करता, अपना कुछ भी काम करता, अपनी अर्निंग करती, अपना घर परिवार यहां पर चलाता। तो यहां पे हमने क्या बोला, शून्य गरीबी, गरीबी बिल्कुल नील होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि आप देखो जितनी भी कंट्रीज में पर्यावरण को जो नुकसान हो रहा है वो कौन लोग कर रहे हैं, या तो वो एजुकेट उतने ठीक नहीं है, या उनके पास पैसा नहीं है, या कोई और दूसरा उनके पास क्या रोजगार का मौका उपलब्ध नहीं है। आपने बोला सर सोमालिया जैसे देश हैं, या कोई ऐसे देश है मान लो जो काम ऐसा कर रहे हैं, चंदन की लकड़ी काट के बेच रहे हैं या गेंडे के सींग को काट के बेच रहे हैं, जैव विविधता को नुकसान पहुंचा रहे हैं, बायोडायवर्सिटी को नुकसान यहां पर पहुंचा रहे हैं। तो ये जो हमने बोला कि भाई वो क्यों कर रहे हैं, हमने बोला उनके पास कोई रोजगार नहीं है। उन्होंने बोला सबसे अच्छा रोजगार ये है कि उसको मारो, पेड़ को काटो, बेच दो वहां पे ले जाकर। तो जाहिर सी बात है यहां से काट के वहां पे आप बाहर ले जाके बेच रहे हैं तो आपके पास पैसा नहीं था तभी तो आप ये काम कर रहे हैं। अदरवाइज किसी पढ़े लिखे को बोलो कि भाई तुम एक काम करो जंगल काट के बेचो, बोलेगा नहीं भाई साहब मैं तो कॉर्पोरेट में जॉब जॉब करूंगा, या मैं IT sector में जाऊंगा, या मैं इसे एग्जाम की तैयारी करूंगा। अजय पूछ रहा कि दो हज़ार तीस में तो बिंदु चेंज हो जाएंगे। सो अजय, ये जो योजना है या बिंदु जो है भावी आगामी समय को देखकर बनाए जाते हैं, है ना। ऐसा नहीं बनाए जाते कि अभी हम दो हज़ार चौबीस में तेईस में हैं सो हमने बोला नहीं नहीं अभी की कल के सोच के बना लेते हैं, ऐसा नहीं किया जाता कभी भी। जो सत्रह जो लक्ष्य बनाए गए हैं आने वाले समय को देखकर बनाए जाते हैं, कभी भी ऐसा नहीं बनाया जाता। आपने पढ़ा होगा ना, जैसे आपने पढ़ते होगे फाइव ईयर प्लान आप पढ़ते होगे, पंचवर्षीय योजना, अब ये तो खत्म हो गई है, फाइव ईयर प्लान, अब उसके नीति आयोग उसके लिए आ गया है। तो नीति आयोग ऐसा थोड़ी होता कि आपने बोला कि सर नीति बन रही है तो आज के लिए बन रही, ऐसा नहीं होता। वो फ्यूचर को देख के बनाया जाता कि आने वाले दस साल में हम कितनी जनसंख्या बढ़ जाएगी। तो हमने बोला भाई साहब जैसे फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं, हमने बोला कि भाई अभी जनगणना होगी, अब जनगणना होगी, हमने बोला लगभग 140 करोड़ देश, इतना बड़ा देश, तो हमने बोला भाई साहब अभी तो हम मंत्रियों के, मंत्री बोलो विधायकों के, जो सांसदों के, हमने जो नेतृत्व वहां पे कर रहे हैं वो जनसंख्या के आधार पर कर रहे हैं। जनसंख्या बढ़ेगी तो इनकी संख्या भी बढ़ेगी, इनकी संख्या बढ़ेगी तो सदन भी बड़ा बनाना पड़ेगा। तो हमने आज का देख के थोड़ी बनाया, हमने आने वाले पचास साल का देख के बनाया है नया संसद। अरे बात समझ में? हाँ हाँ जी, चलो फिर हमने दूसरा क्या बोला, हमने बोला जीरो हंगर होना चाहिए, भुखमरी शून्य होना चाहिए। क्योंकि भाई यदि आदमी भुखमरी का शिकार है तो वो सब कुछ काम करने को तैयार है, वो पर्यावरण को नुकसान भी पहुंचाएगा, पर उसको किसी से मतलब नहीं है। कितना भी आप समझा लो, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की गोल बता दो, कुछ भी बता दो, उसको किसी से कुछ भी मतलब नहीं है। उसको तो भाई साहब यदि भुखमरी है तो उसको दिक्कत यहाँ पर होने वाली है, जीरो हंगर। फिर हमने क्या बोला, उत्तम स्वास्थ्य एवं खुशहाली। खुशहाली हमने बोला कि यहां पर जो लोग जो हैं या तो अधिक बीमार हैं या कुपोषण या माल न्यूट्रिशन के यदि शिकार हैं, तो स्वास्थ्य उनका कैसा होना चाहिए, ठीक होगा तो कुछ अर्न करके वो अपना काम भी कर लेगा। तो ये भी यहां पर क्या किया गया है, शामिल किया गया है, उत्तम स्वास्थ्य और खुशहाली। अगला देखो, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, क्वालिटी एजुकेशन की यहां पर बात की गई है, क्योंकि हमने देखा है कि जो सतत विकास का आ, जो मेन एम जो था वो हमने क्या बोला है, हमने बोला इकोलॉजिकल लिटरेसी, हमने बोला पारिस्थितिक साक्षरता ही हमने यहां पर बोला है। और जब हमने पारिस्थितिक साक्षरता यहां पर हमने बोला है तो हमने बोला एजुकेशन कैसी होनी चाहिए, क्वालिटी बेस्ड एजुकेशन होनी चाहिए। क्वालिटी बेस्ड एजुकेशन का मतलब यहां पर यह है गुणवत्ता युक्त शिक्षा, कि भाई साहब वो शिक्षित होकर या तो वो खुद अपना कुछ बिजनेस कर पाए या उसको कहीं ना कहीं जॉब मिले। गुणवत्ता युक्त शिक्षा का मतलब ये है। हाँ जी, ठीक है। अगली हम बात करते हैं, वो देखो वहां पे बात की है 2030 तक आ, लड़कों को एवं लड़कियों को निःशुल्क समान गुणवत्तापूर्ण प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा क्या कराना यहाँ पर सुनिश्चित कराना। फिर बात करते हैं जेंडर इक्वलिटी की हम बात करते हैं, लैंगिक हम समानता की हम बात करते हैं। लैंगिक समानता का मतलब यहाँ पर यह है कि चाहे लड़का हो और चाहे कौन हो, लड़की हो, दोनों को आगे बढ़ने के क्या दिए जाएं, समान अवसर दिए जाएं। इसे ही बोला जाता है क्या, लैंगिक समानता कहा जाता है, या gender equity, gender equality equality यहां पर कहा जाता है। तो लैंगिक समानता में देखो, मैं अभी देख रहा था कोई सा देश था, सऊदी अरेबिया था, कहाँ पे था, तो आजकल की ही न्यूज ही थी, पेपर में पढ़ ही रहा था। तो अब वहां पर महिलाओं को कार चलाने की परमिशन मिल गई है, अब महिलाएं भी वहां कार चला सकती हैं।
तो अभी भी देखो हर जगह नहीं आई है। तो यहाँ पर अपन बात करते हैं कि क्या लैंगिक समानता, हमने बोला कि हर जगह या किसी भी लिंग के या किसी भी भेद के लिए, किसी भी लिंग में किसी प्रकार के भेद किए बिना उसको आगे बढ़ने के समान क्या देना, अवसर यहाँ पर देना। अगला, स्वच्छ जल एवं स्वच्छता, पीने के लिए क्या होना, साफ पानी उसके पास मुहैया होना, जो वाटर बोर्न डिसीज है, जल जनित बीमारियां हैं, यहाँ पर ये कम होंगी। इसके अलावा देखो स्वच्छता, साफ सफाई यहाँ पर होना, तो 2030 तक पेयजल सभी को सुनिश्चित यहाँ पे कराना, क्योंकि ये बहुत बड़ा टास्क है। क्योंकि आज भी देश में कई ऐसे हिस्से हैं जहाँ पर शुद्ध पेयजल उपलब्ध नहीं है, साफ पानी उपलब्ध नहीं है, और ढेर सारी वाटर बोर्न डिसीज होती हैं जो पानी के माध्यम से ही यहाँ पर फैलती हैं। अगला भाई हमने बोला कि किसी भी देश के विकास के लिए सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण योगदान होता है वो किसका, एनर्जी का। आप विश्व में कहीं पर आप देख लें, ग्लोबली आप कहीं पर भी आप चले जाएं, ग्लोबली आप कहीं पर भी आप देख लीजिएगा, पूरी की पूरी लड़ाई किसके ऊपर है, पूरी की पूरी लड़ाई आश्रित है किसके ऊपर, ऊर्जा के ऊपर। हर जगह ऊर्जा के ऊपर ही लड़ाई है। कोई भी कंट्री किसी के साथ लड़ रहा है, उसका मेन एम ही है ऊर्जा। कहीं पर भी आप देख लो, क्योंकि आने वाले समय में यही तो मुख्य मुद्दा, जिसके पास ऊर्जा है वही डेवलप है, वही विकसित रहेगा। जो इसके पास ऊर्जा नहीं है वो डेवलप नहीं रहेगा। तो मेन क्या है, मेन तो ऊर्जा ही है। हर किसी के पास होनी चाहिए क्या, ऊर्जा संसाधन यहां पर होने चाहिए, क्योंकि आने वाला समय इसी के ऊपर आधारित है। ऊर्जा, जिसके पास जितनी अच्छी ऊर्जा है, साफ सुथरी ऊर्जा है और ऊर्जा की कोई कमी नहीं है, वही देश आगे बढ़ पाएगा। क्योंकि वर्तमान समय की मांग ही यहां पर है क्या, ऊर्जा की ही मांग है। जो भी देश यहाँ पे लड़ रहे हैं या कहीं पर कुछ भी यहाँ पर हो रहा है, तो ऊर्जा की ही तो लड़ाई है। किसी को तेल के कुओं के ऊपर कब्जा चाहिए, किसी को अपनी पाइपलाइन यहां से बचानी है, प्राकृतिक गैस के नेचुरल गैस पाइपलाइन बचानी है। तो आने वाले समय में ये लड़ाई इसी की है, आप देखिएगा। इसलिए आप देखो, हम भी, भारत भी ये मोड समझ चुका है क्या, कि यदि देश को विकसित करना है, देश को आगे ले जाना है, तो हमें काम करना पड़ेगा किसके ऊपर, ऊर्जा के ऊपर यहाँ पे काम करना पड़ेगा। क्योंकि हमारी आधे से ज्यादा, हमारी का आधे बहुत मैक्सिमम एनर्जी जो हम लगती है कहां पर, हम पेट्रोलियम ऑयल के ऊपर खर्च करते हैं, हम पेट्रोल के ऊपर खर्च करते हैं, और हमारे पास पेट्रोल 10% भी नहीं होगा, बाकी 90% से ऊपर हम बाहर से बुलवाते हैं, हम इंपोर्ट कराते हैं भारत में कि भाई साहब हम पेट्रोल यहां पर ले रहे हैं। अच्छा, अब भारत की पूरी इतनी बड़ी इकोनॉमी जो है वो केवल पेट्रोल पे चलती है। पेट्रोल के या डीजल के रेट में ऊपर नीचे उतार चढ़ाव होना वो महंगाई को डिसाइड कर देता है।
इसीलिए देखो गडकरी साहब इस बात इस बात को बिल्कुल भांप गए, उनको ये बात समझ में है। अच्छा, पहले से भी वो काफी इनमें काम करते रह, कर, वो इनोवेटिव का भी का, काफी काम उन्होंने यहाँ पर किए हैं। वो एक बात यहाँ पे समझ गए कि भाई साहब वाहन है तो वाहन है तो तेल है, तेल है तो परिवहन है। तो यहाँ पर हमने क्या काम किया, आपने देखा होगा हाल ही में टोयोटा ने एक गाड़ी निकाली है जो एथेनॉल से चलती है। यदि आपने गाड़ी को देखा हो तो इनॉग्रेशन भी उसका हो चुका है। तो एक गाड़ी यहाँ पर निकाली है, वो किससे चलती है? वो एथेनॉल से चलती है। और एथेनॉल को हम खुद तैयार करते हैं, आपने पढ़ा होगा एन एरोबिक रेस्पिरेशन के माध्यम से। क्यों? क्योंकि एनर्जी की सबसे बड़ी मांग है। यदि इस मांग के ऊपर हमने कंट्रोल कर लिया, इस मांग के ऊपर हमने विजय प्राप्त कर ली, तो महंगाई बाकी सारी चीजें इसी से कंट्रोल यहाँ पर होने वाली हैं। और यदि आपने देखा हो तो यही यही बात ही कर रहे हैं, सस्ती और प्रदूषण मुक्त ऊर्जा। तो प्रदूषण मुक्त ऊर्जा में ये बात किसकी कर रहे हैं पता है? ये बात कर रहे हैं रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज की बात कर रहे हैं, मतलब नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज, गैर परंपरागत ऊर्जा रिसोर्सेज की बात कर रहे हैं। ये एनर्जी यदि अपन बात करते हैं तो इथेनॉल से चलने वाले, तो देखो ये जो है इथेनॉल को हम कैसे निकालते हैं, हम एन एरोबिक रेस्पिरेशन से, अनाक्सी श्वसन से, इसी एथेनॉल से चलने वाले हम क्या कर रहे हैं, वाहन यहां पर तैयार यहां पर कर रहे हैं, है ना। हाँ, what is conventional energy? Conventional का मतलब ऐसी एनर्जी जो हम पहले से कभी यूज करते आ रहे हैं, हम लगातार इसका उपयोग करते आ रहे हैं, उसको बोलते हैं कन्वेंशनल एनर्जी कहा जाता है। लंबे समय से हम इसका उपयोग करते आ रहे हैं, वो कहलाती है कन्वेंशनल एनर्जी। जैसे आपने बोला कोयला, तो कई पीढ़ियों से हम इसका यूज करते आ रहे हैं। आपने बोला पेट्रोल, कई पीढ़ियों से यूज करते आ रहे हैं कोयला का, पेट्रोल का, डीजल का। और मैंने बोला बताओ सोलर एनर्जी, तो आप बोलोगे अरे सर सोलर एनर्जी तो हमने हाल ही के कुछ सालों में देखा है कि भाई घर की छतों के ऊपर ही पैनल लगे हैं, रेलवे स्टेशन के ऊपर ही पैनल लगे हैं, पोस्ट ऑफिस के ऊपर ही पैनल लगे हैं, तो हमने कुछ सालों में ही हमने यहां पर देखा है। ये कहलाती नॉन कन्वेंशनल, मतलब इसको आप परंपरागत तरीके से उपयोग करते नहीं आ रहे थे, आपने हाल ही में देखा। आपने बोला बायोफ्यूल, बायोफ्यूल या बायोमास एनर्जी आपने बोला, तो मीथेन का यूज कर रहे हैं हम, कभी फोर्टी सेवन से थोड़ी यूज करते आ रहे हैं, तो हमने हाल ही में यूज करना शुरू किया। आपने बोला विंड मिल, ये कहलाती नॉन कन्वेंशनल एनर्जी। पवन चक्की हम कभी सैंतालीस से थोड़ी यूज करते आ रहे हैं, वो तो डेवलप्ड कंट्री यूज कर रही थी, हाँ, मगर अब हर जगह देखने को मिल रहा है आपको। तो ये, ये इस, इसी एथेनॉल से चलने वाली वाहन हम यहां पर तैयार कर रहे हैं। तो हमने इसको तैयार कहां पे किया, एथेनॉल का होता कहां पे तैयार है? आपने कभी देखा हो आपकी सिटी के आसपास यदि शुगर मिल कहीं पर होगी, तो शुगर मिल यदि आपके आसपास होगी तो वहां से यदि आप गुजरोगे तो बहुत पंजेंट, बहुत तीखी स्मेल वहां से आती है। यदि आप वहां कहीं से आप गुजरे हो तो बहुत तीखी स्मेल वहां से आती। क्यों? क्योंकि शुगर मिल में जो शुगर बच जाता है तो शुगर को हम करते फर्मेंटेशन करते हैं। फर्मेंटेशन एक शब्द आपने सुना होगा, इसे कहा जाता है फर्मेंटेशन।
हिंदी वाले से बोलते हैं किण्वन की अभिक्रिया, और सामान्य भाषा में आप बोल दो सड़ाना। घर पे भी तो आप करते हो किण्वन की अभिक्रिया। जैसे आपने बोला यदि आपको डोसा बनाना है या इडली बनाना है या आपको ढोकले वगैरह बनाना है तो अपने चावल का आटा लिया, उसका आपने सॉल्यूशन तैयार किया, विलयन तैयार किया और उसको ले जाके आप धूप में रखाए। क्यों? उसको सड़ाने के लिए ही तो रखा है। वो सैक्रोमाइसिस सेरेबिसी बैक्टीरिया जो होता है वो एन एरोबिक रेस्पिरेशन करेगा, अनाक्सी श्वसन करेगा, जिससे क्या बनेगा, जिससे बनेगी कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी। तो वो आपका जो खमीर, जिसको बोलते हैं ना खमीर उठ गया है, तो वो क्या हो जाएगा, फूल जाएगा, उसके ऊपर छोटे छोटे छेद हो जाते हैं क्योंकि वहां से सीओ टू निकल कर बाहर आ जाती है। एक बार पीटी में पूछा था कि जब खमीर उठता है तो छोटे छोटे छेद बन जाते हैं, वो क्यों बन जाते हैं? उसका रीजन यही है क्योंकि वहां से कार्बन डाइऑक्साइड निकल के क्या आती है, बाहर आती है। कहीं ने बनाया होगा। तो इसी पर चलते वाले हम क्या तैयार कर रहे हैं, वाहन। तो सस्ती, अफोर्डेबल भी होना चाहिए और क्लीन एनर्जी। क्लीन का मतलब यहां पर यह है कि भाई साहब कोई धुआं ज्यादा ना दे, किसी भी प्रकार का यहां पर रेसिड्यू या अवशेष यहां पर ना बचे, इसलिए उसको यहां पर बोला गया क्लीन एनर्जी, यहां पर नाम दिया है। हाँ जी, अगला गोल क्या है? हाँ, अगला गोल क्या, काम कैसे होंगे, उत्कृष्ट कार्य और आर्थिक समृद्धि। बात समझ में आ रही है? तो हम बात करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट या समावेशी विकास के लिए कैसे पूर्ण उत्पादक रोजगार और मर्यादित कार्य करना और संवर्धन उनका यहां पर करना। उत्कृष्ट कार्य, कार्य कैसे होना चाहिए, डिसेंट वर्क होना चाहिए, काम सही और आर्थिक समृद्धि। कार्य सही का मतलब यहां पर यह है कि जैसे हम बोलते हैं कि डेवलपमेंट जो विकास है तो वो सही तरीके से काम होना चाहिए। काम कभी ऐसा ना हो कि आपने बोला कि रोड बन गई है, आपने बोला अरे यार कि नाली बनाना भूल गए, काम करते हैं रोड को पहले खोदते हैं फिर नाली बनाएंगे, ऐसा ना हो। या रोड बन गई, आपने अरे यहाँ तो पाइपलाइन डालना ही हम भूल गए, एक काम करते हैं रोड को पहले खोदेंगे फिर नहीं कर, फिर हम यहाँ पर पाइपलाइन डालेंगे, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। अगला, उद्योगों में नवाचार। नवाचार का मतलब क्या होता है, इनोवेशन। इनोवेशन का मतलब होता कुछ नया करना, नवाचार कहलाता। नवाचार मतलब कुछ उसमें क्या करना, सुधार काम करना, जितने भी उद्योग वगैरह जो हैं उनमें सुधार करना और बुनियादी सुविधाएं और ज्यादा क्या करना, बेहतर यहां पर बनाना। सहनशील इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण करना, समावेशी औद्योगिक संवर्धन, नवाचार को क्या करना। नवाचार का मतलब से कुछ नया करना। जैसे उद्योगों में आप बात करते हैं तो पहले उद्योग किसी दूसरे समय उससे चला करते थे, वर्तमान समय में आप देखोगे तो पूरी नई मशीन आ चुकी है, हर जगह नवाचार हो रहा है। भाई कमरे में ही क्यों ना देखो, हम पहले सौ वाट का बल्ब हम जलाते थे, हम सौ वाट का बल्ब एक कमरे में जलाते थे और वोल्टेज कम होने पर उसी में दिखाई नहीं देता था, आपने देखा होगा। अब हम एलईडी जलाते हैं, कितने वाट का, मुश्किल सात या आठ वाट का एलईडी बहुत अच्छा उजेला कर देता है कमरे में।
तो ये क्या किया हमने, नवाचार ही तो किया, हमने इनोवेशन भी तो यहाँ पर किया है। हाइड्रोजन फ्यूल भी समझा दीजिए। मैं भी हाइड्रोजन फ्यूल को हम आगे समझेंगे, एनर्जी में समझेंगे, एक अपना टॉपिक ही है ना ऊर्जा, विवेक कुमार ओझा। हाइड्रोजन अपने एनर्जी को अपन फ्यूल में ही, ऊर्जा में ही अपन समझेंगे, है ना। एक पूरा टॉपिक है ऊर्जा, सारी ऊर्जा अपने कोर्स में देखनी तो उसमें अपनी यहाँ पर देखेंगे। अगला, आर्थिक असमानता। तो हमने बोला जो हमें गोल अचीव करने हैं किसके, सतत विकास के, इस गोल को अचीव करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस आर्थिक असमानता को दूर करना पड़ेगा। जैसे भारत जैसे अपन देश में अपन बात करते हैं तो गरीब गरीब है और अमीर अमीर होता जाता है, ये ये कहलाती आर्थिक असमानता कहलाती है। या गरीब कभी कंपीट नहीं कर पाता कि हम उतना पैसा अर्न कर पाएंगे अपने पूरे जीवन काल में, तो ये क्या कहलाती, इसे कहा जाता आर्थिक असमानता कहा जाता, सस्टेनेबल इसे कहा जाता है रिड्यूस, हाँ आर्थिक असमानता, रिड्यूस्ड इन अनइक्वलिटी या इनइक्वलिटी, सॉरी इनइक्वलिटी को क्या करना यहाँ पे कम करना। इसी प्रकार देशों में भी आपको देखने को मिलेगी आर्थिक असमानता। आगे हम बात करते हैं अगला गोल क्या है, हम लोग सुरक्षित, लचीले, टिकाऊ शहर और मानव बस्तियों का क्या करना, निर्माण करना। सुरक्षित भी हो, लचीले मतलब यहां पर चेंज भी हम तुरंत कर सकें, लगातार हम क्या कर सकते हैं, परिवर्तन भी यहां पर हम इसे कर सकें, और टिकाऊ शहर का क्या करना, विकास करना या बस्तियों का विकास करना, ये भी इसमें ही शामिल किया गया है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल में शामिल किया गया है। सत्रह गोल में से एक गोल ये भी है कि इस तरीके के मकानों का या इस तरीके के शहर का विकास करना। लचीले का मतलब यहां पर यह है कि जो क्या हो सके इसमें हम सस्टेनेबल, इसका मतलब यह है कि यहां पर हम चेंज भी इसमें कर सकें। हमें लग रहा कि कुछ हमें परिवर्तन करना है तो आसानी से उस परिवर्तन को भी किया जा सके। आगे बात करते हैं स्थायी खपत और उत्पादन पैटर्न को सुनिश्चित करना। जो खपत जो है <clears throat> और उत्पादन है, मतलब मांग और आपूर्ति, इसके मध्य में क्या होना चाहिए, बैलेंस होना चाहिए। ऐसा ना हो कि मांग ज्यादा है आपूर्ति कम है तो महंगाई बढ़ जानी है यहां पर। <clears throat> तो खपत और उत्पादन, सीधी सी बात यहां पर यह है कि मांग और आपूर्ति, डिमांड और सप्लाई का गेम है ये। इनके मध्य क्या करना, संबंध ठीक ठीक यहां पर रहे। ऐसा ना हो कि मांग बहुत ज्यादा है सप्लाई कम है तो यहां पर महंगाई आपकी बढ़ जाएगी। अगला देखो, हमने इसी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के मुद्दे में हमने जलवायु परिवर्तन को भी हमने यहां पर शामिल किया है। देखो आप, सीधी बात है, डेवलपमेंट होगा, कहीं ना कहीं इन्वायरमेंट को नुकसान होगा।
इसीलिए हमने पर्यावरण परिवर्तन को भी क्या किया है, यहां पर शामिल किया गया। तो हमने बोला पर्यावरण में जो परिवर्तन हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, तापमान बढ़ रहा है, तो उसे प्रभाव निपटने के लिए क्या किया जाए, तुरंत और तत्काल कुछ हमें क्या करने रहेंगे, यहां पर काम करने रहेंगे। अगला, पानी में जीवन। देखो आप पानी में जीवन की बात क्यों कर की जा रही है, ये कंजर्वेशन की बात की जा रही है, क्योंकि हमें पता है अर्थ के वन थर्ड पोर्शन पर क्या है, लैंड मास है, और टू थर्ड पोर्शन पर क्या है, ये पानी है। और इसी पानी में आपको सागर, महासागर सभी कुछ आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। तो समुद्र है, चाहे सागर है, चाहे महासागर है, तो बात यहां पानी में जीवन से मतलब की बात ये कर रहा है, ये वाटर कंजर्वेशन की बात कर रहा है आपसे। क्यों? क्योंकि जमीन से ज्यादा डाइवर्सिटी, मतलब जमीन से ज्यादा विविधता आपको कहां पर देखने को मिलेगी, पानी में देखने को मिलेगी। आपने पढ़ा होगा बचपन में कि एक तिहाई भाग पर ही क्या होता है, स्थल है, और दो तिहाई भाग पर क्या है, आपके जल आपको दिखाई दे रहा है। तो अब यहां पर जल है तो एक प्रकार की यहां पे मरीन डाइवर्सिटी भी तो यहां पे बहुत ज्यादा है। मरीन डाइवर्सिटी यहां पर ज्यादा है, तो जाहिर सी बात है, जाहिर सी क्या बात है कि भाई इसको भी क्या करना पड़ेगा, आपको कंजर्व करना पड़ेगा। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में हमने इसे भी शामिल यहां पर किया कि भाई साहब इसे भी हम यहां पर नहीं छोड़ेंगे, इसको भी यहां पर शामिल किया जाएगा। अगला, पानी में जीवन देख लिया, अब जमीन पर भी जीवन देख लेते हैं। पानी में तो जीवन हमने देख ही लिया, अब हमने बोला वन थर्ड भाग पर भाई लोग रहते हैं, तो हमने बोला भाई साहब यहां पर भी तो एक प्रकार की डाइवर्सिटी है, यहां पर भी तो ढेर ढेर सारे संसाधन हैं, रिसोर्सेस हैं, चाहे पेट्रोल की बात करें, चाहे अपन कोयले की अपन बात करें, चाहे अपन नेचुरल गैस, प्राकृतिक गैस की हम क्यों ना बात करें, तो इसे भी क्या करना पड़ेगा, कंजर्व यहाँ पे करना पड़ेगा, क्योंकि भूमि पर जीवन है और भूमि पर जीवन है, जाहिर सी बात है जब जीवन है तो यहाँ पर डाइवर्सिटी भी क्या है, ज्यादा है। आप सभी ने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, तो कम से कम पढ़ा ही होगा। क्या पढ़ा होगा, ये हो गई आपकी अर्थ, ये हो गया आपका इक्वेटर हो गया जीरो डिग्री। तो उसमें एक शब्द आता है, इसको बोलते हैं बायोडायवर्सिटी, जैव विविधता। सुना आपने? तो जैव विविधता जो होती है, आपको देखो यहां पर ये डोलड्रम वाला एरिया पांच डिग्री ऊपर से पांच डिग्री नीचे। तो यदि हम बात करते हैं बायोडायवर्सिटी, तो ये जो एरिया होता है ये कैसा है, यह जैव विविधता से संपन्न क्षेत्र है। तो सर्वाधिक जैव विविधता कहां पर पाई जाती है, ये क्या है आपका, ये है आपका इक्वेटर।
इसको आप बोलते हो भूमध्य रेखा। तो भूमध्य रेखा के आसपास जैव विविधता सबसे ज्यादा यहां पर पाई जाती है। इसका रीजन क्या है कि भाई लैंड मास तो है ही, हम उसी के बारे में देख, उसको कंजर्व हम कर रहे हैं। जैव विविधता क्यों पाई जाती है इस रीजन पर, उसका रीजन मैं आपको देता हूं। इसलिए पाई जाती है क्योंकि यहां पर आपको देखने को मिलेगा uniform climate condition. Uniform climate condition मतलब मौसम की समान दशाएं। मौसम की समान दशाओं से मतलब यह है कि जो इक्वेटर जो है, ये भूमध्य रेखा जो है, इसके आसपास के क्षेत्र में आपको एक समान मौसम की दशाएं देखने को मिलेंगी। समान से मतलब यहाँ पे ये है, यहाँ पे एक्सट्रीम कोल्ड नहीं पड़ेगी, बहुत ज्यादा ठंड नहीं पड़ेगी, ना ही बहुत ज्यादा गर्मी यहां पर पड़ने वाली है, ना ही बहुत ज्यादा ठंड पड़ेगी और ना ही पड़ेगी क्या बहुत ज्यादा गर्मी। तो इस एरिया में आपको क्या देखने को मिलेगा, रिच बायोडायवर्सिटी एरिया आपको यहां पर देखने को मिलेगा। तो यहां पर जैव विविधता आपको सर्वाधिक देखने को मिलती है। जैसे जैसे आप यहां से कहां की तरफ जाते हैं, हो गया पोल्स, ध्रुवों की तरफ जैसे जैसे आप यहां से जाएंगे तो जैव विविधता में क्रमशः क्या आती जाती है, कमी आती जाती है। जो बायोडायवर्सिटी जो है वो क्या हो जाती है, कम। जैसे जैसे भूमध्य रेखा से कहां जाते हैं हम, ध्रुवों के ऊपर जाते हैं, तो जैव विविधता कम होते जाती है। उसका रीजन यहां पर यह है, क्यों? क्योंकि यहां पे ध्रुवों के ऊपर अपन बात करते हैं, यहां पर टेम्परेचर कैसा है, काफी लो टेम्परेचर है, और इस कम तापमान पर बहुत कम ही जीव आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। और यदि आप ध्रुवों की तरफ नजर दौड़ाएंगे तो आपको हो सकता है दो ही तीन एनिमल याद आ रहे हों, जैसे पोलर बियर हो गया, ध्रुवीय भालू हो गया, आपने बोला पेंगुइन हो गया, पोलर फॉक्स यहां पर होगी, ये गिने चुने ही जीव आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा कोई और जीव देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे क्या होगा, क्लाइमेट में चेंजेस आना शुरू होंगे, तापमान में कमी आना शुरू होती है, तो जीवों की संख्या यहां पर क्या हो जाती है, कम हो जाती है। देख सकते हो आप। तो भूमध्य रेखा से ऊपर की तरफ जाने पर या नीचे की तरफ आप जाओगे, ध्रुवों की तरफ पहुंचोगे, तो तापमान की कमी की वजह से जैव विविधता मतलब जीवों की वैरायटी में कमी आपको यहां पर देखने को मिलेगी। तो हमने अच्छा एक बात इसमें और देखो, यहां पर दिखाई दे रहा है ये, ये इक्वेटर के आसपास, यहीं पर आपको देखने को मिलेंगे क्या, भूमध्य रेखा के आसपास ही देखने को मिलेंगी अमेजन रेन फॉरेस्ट, अमेजन वर्षा वन, इसी भूमध्य रेखा के आसपास के क्षेत्रों में ही देखने को मिलते हैं। यदि अपन बात करते हैं लैंड मास की, हम बात करते हैं, यदि हम इसकी बात करें किसकी, जमीन की अपन बात करें तो सर्वाधिक जैव विविधता जो होती है वो कहां पर पाई जाती है? इन्हीं वनों में, अमेजन वर्षा वनों में पाई जाती है। अब कई को लग रहा होगा सर हमने तो देखे ही नहीं है अमेजन वर्षा वन कैसे होते हैं, आपने देखे, मैं आपको दिखाता हूं, देखो एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। आप सभी लोगों ने एक मूवी देखी होगी, मूवी का नाम है एनाकोंडा, देखी है? सेटमैक्स पर आती रहती है, कभी ना कभी आपको मिल जाएगी। एनाकोंडा मूवी यदि आपने देखी है तो एनाकोंडा यदि आप मूवी आप देखोगे उसकी पूरी की पूरी शूटिंग कहां पर हुई है? इन्हीं अमेजन वर्षा वनों में उसकी शूटिंग यहां पर हुई है। और अमेजन वर्षा वन इतने ज्यादा डेंस फॉरेस्ट हैं कि वो पेड़ पौधों में कंपटीशन है कि ये लाइट ऊपर जाने के लिए कि कौन ऊपर पहुंचकर सबसे पहले प्रकाश को लेगा। पूरी एक सी आपको कैनोपी आपको दिखाई देगी, मतलब पूरा बर वो बर किससे ढका हुआ रहेगा, पूरा का पूरा वो ढका हुआ रहेगा किससे, ऊपर से कैनोपी आपको दिखाई देगी, चादर, हरी हरी चादर सी आपको दिखाई देगी। आ रही बात समझ में? कहने का मतलब क्या, जो अमेजन रेन फॉरेस्ट है यहाँ पे सर्वाधिक क्या मिलेगी आपको, मैक्सिमम बायोडायवर्सिटी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। कहां पर? यदि अपन पृथ्वी की बात करते हैं, मैक्सिमम बायोडायवर्सिटी। इसीलिए कुछ लोगों ने इन वनों को नाम क्या दिया है, इनको बोला गया है, याद रखना, पूछा गया है, लंग्स ऑफ प्लानेट। इन्हें कहा जाता है, अमेजन वर्षा वनों को कहा जाता है क्या, ग्रह के फेफड़े कहा जाता है, लंग्स ऑफ प्लानेट बोला जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि सर्वाधिक मात्रा में ये ऑक्सीजन गैस को रिलीज करते हैं पूरी पृथ्वी में। तो इसलिए लोगों ने क्या बोला है यहां पर, लोगों ने इसको क्या नाम दिया है, लंग्स ऑफ प्लानेट नाम दिया है, ग्रह के फेफड़े। जैसे हम फेफड़ों से O2 लेते हैं, CO2 छोड़ते हैं, वैसे ये जंगल CO2 को लेते हैं और O2 छोड़ते हैं। तो लोगों ने क्या नाम दिया इसको, लंग्स ऑफ प्लानेट यहां पर नाम दिया है, ग्रह के फेफड़े इसे नाम दिया गया है, है ना। चलो, तो हमने फिर यही देखा क्या भूमि पर भी क्या है, जैव विविधता यहां पर है। तो हमने बोला उसको भी क्या करना भाई साहब, कंजर्व करना है। तो जंगल हो गया, संरक्षित करना जंगली भूमि को, वो बायोडायवर्सिटी के नुकसान, बायोडायवर्सिटी जो है, जैव विविधता जो है, इसके नुकसान को भी क्या करना है यहां पर, रोकना है। अगला हम बात करते हैं शांति और न्याय के लिए संस्थान की स्थापना करना। शांति और न्याय, भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान एकमात्र ऐसा संविधान है जो विश्व शांति की भी मांग करता है। मेरे ख्याल से आपने पॉलिटी में पढ़ा होगा, इक्यावन ए या इक्यावन ए में या का में आपको देखने को मिलेगा क्या कि विश्व शांति की अपील भी करता भारतीय संविधान का एक अनुच्छेद। तो हमने क्या बोला कि शांति और न्याय के लिए क्या होना चाहिए संस्थान, वो भी कहां पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट का ही यहां पर भाग है। और यदि हम एनवायरमेंट की यदि अपन बात करते हैं तो एनवायरमेंट के लिए तो हमने अलग से ही बनाया है क्या, एनजीटी, यदि आपने नाम सुना हो, हाँ, आर्टिकल 51 ऐसा कुछ है उसमें, है ना। तो एनजीटी, या आप नाम सुना होगा, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, 2010 में हमने इसको एस्टेब्लिश किया था, जो मुख्य कहां पर है, दिल्ली में है, और खंडपीठ अलग अलग राज्यों में आपको देखने को मिलेगी। तो हमने क्या बोला कि भाई न्याय के लिए क्या संस्थान, तो दो, दो दोनों ही न्याय हो सकते हैं, आपका एक एनवायरमेंट वाला भी हो सकता है और सोशल न्याय भी यहां पर आ जाते हैं इसमें। और अंतिम हमने इसमें बात की सत्रह लक्ष्यों में, अंतिम बात क्या, लक्ष्य प्राप्ति में सामूहिक जिम्मेदारी। भाई जितने भी हमने लक्ष्य बनाए हैं तो भाई साहब सभी का क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सभी का इसमें उत्तरदायित्व है कि भाई साहब इन लक्ष्यों को हम प्राप्त करने के लिए सभी प्रयासरत रहें या सभी हम इसमें काम करें। चलेगा। तो ये था हमारा sustainable development goal के बारे में डिस्कशन। मुलाकात होगी सभी लोगों से कल। कल हम बात करेंगे इसमें इकोसिस्टम के बारे में चर्चा करेंगे, है ना। तो कल रहेगा हमारा सेशन थर्ड, जहां पर हम आ, बात करेंगे इकोसिस्टम के बारे में, ठीक है। चलेगा, ओके भाई, thank you.